लास्ट क्लास में मैं आपके साथ बात कर रहा था डेप्रीसिएशन की, उसके हमने कुछ एग्जाम्पल्स समझे। दो क्वेश्चंस मैंने आपको होमवर्क दिए थे एग्जाम्पल में, दो एग्जाम्पल मैंने आपको होमवर्क दिए थे, आई होप आप लोगों ने कर लिए होंगे। एक मैंने आपको होमवर्क दिया था, that was the example number four. इसमें बस एक छोटा सा करेक्शन करिएगा, that was pointed out by one of the student, Preethal ने बताया था, तो यहाँ पर इसको चार हज़ार करिएगा, it is not forty thousand, it is only four K. अगर आपने चार हज़ार चालीस हज़ार लेकर भी आंसर किया होगा तो भी आपका एक आंसर तो आया ही होगा, बट वो हमारे आंसर से डिफर कर रहा होगा, बस इतना फर्क आएगा। उसके बाद फिर मैंने आपको एक और क्वेश्चन होमवर्क दिया था, एग्जाम्पल नंबर टेन, इसका आंसर क्या निकाला आपने? इसका आंसर क्या निकाला आपने बताइए, किया भी है या नहीं? बताइए, किया है आपने क्वेश्चन नंबर टेन या नहीं? रुकिए, इसका आंसर बता देता हूं मैं आपको, अगर आप करेंगे तो इसका आंसर मैच कर लीजिएगा। Just hold on. इसका आंसर आएगा one three eight eight double zero W D B, और डेप्रीसिएशन आएगा इसका उन्नीस हज़ार दो सौ। आपने किया तो होगा नहीं, तो आपका ये आंसर आ गया है या नहीं? जिन लोगों ने इस क्वेश्चन को किया है क्या उनका आंसर आ गया या नहीं आया?
एक अट्ठावन आठ सौ कैसे? एक अट्ठावन तो नहीं आना चाहिए, बताइए कैसे आया एक अट्ठावन? ध्यान से देखिए, क्वेश्चन फिर से करते हैं। आ गया है तो एक अट्ठावन कहाँ आ रहा है? मेरा तो एक अड़तीस है। प्रीथल का एक अट्ठावन आया है ना, प्रीथल कह रहे हैं एक अट्ठावन, चंचल आपका तो आ गया, प्रीथल का एक अट्ठावन आया है। देखिएगा प्रीथल, मशीनरी ए थी मेरे पास सत्तर हजार की, मशीनरी बी थी एक लाख चौंसठ हजार की, मशीनरी सी थी मेरे पास, मशीनरी सी थी मेरे पास चौरासी हजार की। पंद्रह परसेंट का डेप्रिसिएशन था तीनों ही मशीन्स पर। He acquire a new machinery that is machinery D for sixty thousand rupees दो ग्यारह दो हजार इक्कीस को। Machinery B and machinery C are sold on this date for a consideration of one eighty and forty respectively. Compute the depreciation. तो बताइए ओपनिंग डब्ल्यूडीवी आपके पास कितनी है? ओपनिंग डब्ल्यूडीवी आपके पास कितनी है? तीन लाख अट्ठारह हजार। एडिशन कितने का किया आपने? एडिशन कितने का किया? साठ हजार का। डिलीशन कितने का किया? एक अस्सी और चालीस, दो बीस का। अब बताइए आपके पास ओपनिंग में कितना था? तीन अट्ठारह प्लस साठ हजार, तो आपके पास था तीन लाख अठहत्तर हजार रुपए का असेट, आपने दो बीस में उसको बेच दिया। अब डेप्रीसिएशन निकालिए या क्लोजिंग वैल्यू निकालिए। क्लोजिंग वैल्यू कितनी रह गई? माइनस दो बीस कर दूंगा तो एक लाख अट्ठावन हजार। अब डेप्रीसिएशन निकालिए, तो डेप्रीसिएशन आप कैसे निकालेंगे? देखिए आपके पास तीन मशीन थी, ए बी सी डी, आपने नई मशीन खरीद ली और फिर आपने बेच दी। कौन कौन सी मशीन? बी और सी बेच दी, तो आपके पास ए रह गई और डी रह गई। अब ये जो नई वाली मशीन है, ये जो नई वाली मशीन आपने डी खरीदी है, इसका पुट टू यूज कब है? दो ग्यारह दो हजार इक्कीस। आपको आधा डेप्रिसिएशन मिलेगा या पूरा मिलेगा?
आधा मिलेगा। तो ये जो साठ हजार रुपए की मशीन खरीदी है इस पर आप डेप्रिसिएशन देंगे पंद्रह परसेंट, लेकिन मल्टीप्लाई कर देंगे वन बाई टू से, और बाकी एक लाख अट्ठावन हजार में से साठ हजार चले जाएंगे, एक लाख अट्ठावन में से साठ माइनस कर दो तो बाकी बचे हुए अट्ठानवे हजार रुपये पर आप देंगे पंद्रह परसेंट का डेप्रिसिएशन। तो साठ हजार का पंद्रह परसेंट डिवाइडेड बाई टू साढ़े चार हजार, और अट्ठानवे हजार का पंद्रह परसेंट प्लस साढ़े चार हजार, तो डेप्रिसिएशन आएगा उन्नीस हजार दो सौ माइनस एक अट्ठावन, तो डब्ल्यू डी बी आ जाएगी एक लाख अड़तीस हजार आठ सौ। मेरा ऐसा मानना है कि आपको डेप्रिसिएशन समझ आ गया होगा। क्या ये मेरी अजम्पशन सही है या मैं गलत सोच रहा हूं? आंचल कह रहे हैं हाँ सर आप गलत सोच रहे हो, आप गलत ही सोच रहे हो, गलत ही सोचते हो आप, आप गलत सोच रहे हो, हमें डेप्रिसिएशन समझ नहीं आया। आइएगा एडिशनल डेप्रिसिएशन, एडिशनल डेप्रिसिएशन पर आइएगा। पेज नंबर है हम 135 पर, पेज नंबर है हम 135 पर। Income tax ये कहता है, Income tax कहता है कि अगर आप कोई असेट परचेज करते हैं तो हम आपको उस पर डेप्रिसिएशन देंगे। अगर आप कोई एसेट्स परचेज करते हैं तो हम उस पर आपको डेप्रिसिएशन अलाउ करेंगे, लेकिन अगर आप कुछ हमारी स्पेशल कंडीशन फुलफिल कर दोगे, हम आपको कुछ स्पेशल कंडीशन भी देंगे। तो अगर आप हमारी कुछ स्पेशल कंडीशन फुलफिल कर दोगे तो हम आपको डेप्रिसिएशन तो देंगे ही देंगे, हम आपको एडिशनल डेप्रिसिएशन भी देंगे। इसका मतलब हम आपको डेप्रिसिएशन तो देंगे ही देंगे, प्लस हम आपको एडिशनल डेप्रिसिएशन भी देंगे। तो आपको दो डेप्रिसिएशन मिलेंगे, एक डेप्रिसिएशन मिलेगा ओरिजिनल डेप्रिसिएशन, एक आपको मिलेगा डेप्रिसिएशन के साथ में additional depreciation. So you will get two depreciation if you fulfil the conditions जो आपको Income tax बताएगा। अगर आप उन कंडीशंस को पूरा करते हैं तो हम आपको दो डेप्रिसिएशन देंगे। एक नॉर्मल डेप्रिसिएशन जो मिलता है आपको, जो आपने कल तक सीखा, अभी तक सीखा, और उसके अलावा हम आपको एक डेप्रिसिएशन और देंगे।
अब ये एडिशनल डेप्रिसिएशन किन कंडीशंस पर मिलेगा और कितना मिलेगा, ये हमें पढ़ना है सेक्शन के अंदर। And the section is additional depreciation, section 32 subsection 1 clause, clause कौन सा क्लॉज होगा ये, 2A। पढ़िएगा condition, deduction as additional depreciation, deduction as additional depreciation shall be allowed to all assessee. Underline करिएगा ऑल एसएससी। इसका मतलब ये जो डिडक्शन है ये सभी को मिलेगी, ये जो डिडक्शन होगी सभी को मिलेगी। Who are, who are engaged in the business of manufacture, production or any article or thing, or business of generation, transmission, distribution of power or electricity. तो अगर आप कुछ मैन्युफैक्चरिंग का बिजनेस करते हैं, अगर आप कुछ मैन्युफैक्चरिंग का बिजनेस करते हैं, अगर आप कोई प्रोडक्शन का बिजनेस करते हैं, किस चीज का प्रोडक्शन, किसी आर्टिकल का या किसी थिंग का, मतलब कुछ सामान बनाते हैं आप, वस्तुएं बनाते हैं, या फिर आप पावर जनरेशन का, पावर ट्रांसमिशन का या पावर डिस्ट्रीब्यूशन का बिजनेस करते हैं। Subject to assessee has purchased and installed new plant and machinery. तो अगर कोई असेसी परचेज करता है और उसे इंस्टॉल करता है क्या, नई प्लांट एंड मशीनरी, तो हम उसे एडिशनल डेप्रिसिएशन की डिडक्शन दे देंगे। बताइए डिडक्शन क्या एक सर्विस इंडस्ट्री में किसी बिजनेस को मिल जाएगी? The business who actually providing the services, क्या वो ये एडिशनल डेप्रिसिएशन की डिडक्शन ले पाएगा? बोलिए, नहीं ले पाएगा। बताइए मेरा बिजनेस है, मैं मैन्युफैक्चरिंग नहीं करता हूं, मैं केवल ट्रेडिंग करता हूं, सामान खरीदता हूं, सामान बेचता हूं, सामान खरीदता हूं और मार्जिन जोड़ के सामान बेचता हूं। Can I get the deduction? The answer is no, मैं नहीं ले सकता। तो ये डिडक्शन केवल किसको देना चाहते हैं? केवल उन फैक्ट्रीज को देना चाहते हैं, उन मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स को देना चाहते हैं जो अपनी असेट खरीदते हैं और उसको यूज करेंगे कहां पर? फैक्ट्री में। किसके लिए? प्रोडक्शन के लिए और मैन्युफैक्चरिंग के लिए। चाहे उससे वो कुछ भी बनाए, चाहे वो उससे कुछ भी बनाए, सामान बनना जरूरी है, सामान होना चाहिए, आर्टिकल होना चाहिए, थिंग होनी चाहिए। तो अगर आप मैन्युफैक्चरिंग के लिए यूज करते हैं तो हम आपको उस परचेस की गई असेट्स का डेप्रिसिएशन तो देंगे ही देंगे, हम आपको एडिशनल डेप्रिसिएशन भी दे देंगे।
क्लियर है यहां तक? अच्छा, क्या हर नई चीज का एडिशनल डेप्रिसिएशन देंगे या कुछ लिमिटेड आइटम है जिसका डेप्रिसिएशन आपको मिलेगा? क्या हर नई वस्तु का, हर नई असेट का डेप्रिसिएशन मिल जाएगा या देयर इज समथिंग स्पेशल? बोलिए, there is something special which is called plant and machinery. आप अगर फर्नीचर खरीद के लाएंगे क्या आपको एडिशनल डेप्रिसिएशन मिल जाएगा? बताइए। आप फर्नीचर खरीद के लाएंगे क्या आपको एडिशनल डेप्रिसिएशन मिलेगा? नहीं मिलेगा, क्योंकि यहां पर केवल क्या खरीदना है, only the plant and machinery. So फिर से देखिएगा, डिडक्शन आपको दे देंगे एडिशनल डेप्रिसिएशन की। अगर आप, अगर आप मैन्युफैक्चरिंग करते हैं, प्रोडक्शन करते हैं किसी भी आर्टिकल और थिंग का, या आप business of power generation, transmission और डिस्ट्रीब्यूशन इलेक्ट्रिसिटी पावर के काम उसमें काम करते हैं, सब्जेक्ट टू आपने एसेट परचेज करी हो और उसे इंस्टॉल भी कर दिया हो और वो जो एसेट है वो आपकी प्लांट एंड मशीनरी हो, तो अगर आप ये कंडीशंस पूरी करेंगे तो हम आपको एडिशनल डेप्रिसिएशन देंगे। Meaning of the plant and machinery समझिएगा कि प्लांट एंड मशीनरी का क्या मतलब होगा, क्या चीजें प्लांट एंड मशीनरी में शामिल होंगी और कौन सी चीजें शा-, शामिल नहीं होंगी। Yes Aanchal, only plant and machinery पर आपको डेप्रिसिएशन, एडिशनल डेप्रिसिएशन मिलेगा। यस, वो केवल और केवल प्लांट एंड मशीनरी होगी तो ही आप एडिशनल डेप्रिसिएशन ले सकते हैं। अब यहां पर समझना यह है कि प्लांट एंड मशीनरी में क्या-क्या चीजें इंक्लूड होंगी। तो लॉ आपको बता रहा है meaning of the plant and machinery, meaning of the plant and machinery. तो प्लांट एंड मशीनरी का मतलब, आंचल सुनिए, यहां पर क्या लिखा है पता है? आर्टिकल के बारे में लिखा हुआ है, हम ये उन बिजनेस को देंगे, ये उन असेसी को देंगे who are, who are engaged in the business of manufacturing और प्रोडक्शन। इसका मतलब है हम केवल उन बिजनेस को डेप्रिसिएशन देंगे, एडिशनल डेप्रिसिएशन, जो मैन्युफैक्चरिंग में लगे हुए हैं, जो प्रोडक्शन में लगे हैं, लेकिन हर चीज का एडिशनल डेप्रिसिएशन नहीं देंगे। उनको भी हम उसी चीज का डेप्रिसिएशन देंगे जो वो नई प्लांट एंड मशीनरी खरीदेंगे।
बिल्कुल नहीं, प्लांट एंड मशीनरी मैन्युफैक्चरर कर रहे हैं वो नहीं, मैं मैन्युफैक्चरिंग कर रहा हूं और मैं मैन्युफैक्चरिंग के लिए नया प्लांट एंड मशीनरी खरीद रहा हूं, तो मुझे एडिशनल डेप्रिसिएशन है। प्लांट एंड मशीनरी बनाने वालों को नहीं है, बनाने वालों को तो अलग हो सकती है, लेकिन यहां पर जो हम बात कर पढ़ रहे हैं वो उस बिजनेस को दे रहे हैं जो मैन्युफैक्चरिंग करता है। किसकी? किसी भी चीज की, किसी भी चीज की मैन्युफैक्चरिंग करता है। अगर वो प्लांट एंड मशीनरी खरीदेगा तो उसे एडिशनल डेप्रिसिएशन देंगे। बताइए, मैं साबुन बनाने का काम करता हूं, मैं सोप बनाता हूं, साबुन बनाने का काम है मेरा, मैंने एक प्लांट एंड मशीनरी खरीदी, क्या मुझे एडिशनल डेप्रिसिएशन मिल जाएगा? बताइए। यस, मुझे एडिशनल डेप्रिसिएशन मिल जाएगा। क्लियर है आंचल? अब प्लांट एंड मशीनरी में क्या शामिल होगा, प्लांट एंड मशीनरी का क्या मतलब होगा? हर चीज प्लांट नहीं होगी, लॉ बताएगा what is the meaning of plant and machinery. और यहां पर ध्यान रखना, एक और वर्ड है आपके सामने, installed new plant and machinery. इसका मतलब अगर आप पुराना प्लांट एंड मशीनरी खरीदेंगे तो हम आपको एडिशनल डेप्रिसिएशन नहीं देंगे। अगर आप पुराना प्लांट एंड मशीनरी खरीदेंगे तो हम आपको एडिशनल डेप्रिसिएशन नहीं देंगे। प्लांट नया होना चाहिए। मुझे एक बात बताइए, मैंने प्लांट एंड मशीनरी खरीदा लेकिन वो न्यू नहीं है, न्यू नहीं है, ओल्ड है, क्या मुझे एडिशनल डेप्रिसिएशन मिलेगा? क्या मुझे एडिशनल डेप्रिसिएशन मिलेगा? नहीं। क्या मुझे नॉर्मल डेप्रिसिएशन मिलेगा? क्या मुझे नॉर्मल डेप्रिसिएशन मिलेगा? यस। तो यहां पर एडिशनल डेप्रिसिएशन के लिए कंडीशन है नया होना चाहिए। नॉर्मल डेप्रिसिएशन के लिए कंडीशन नहीं है कि वो नया होना चाहिए, वो नया भी हो सकता है, पुराना भी हो सकता है। तो यहां पर ध्यान रखना, अगर आप एडिशनल डेप्रिसिएशन क्लेम करना चाहते हैं then there must be a new plant and machinery. अब वापस आइएगा। So what is the meaning of new plant and machinery? The plant and machinery include any kind of plant and machinery. Plant and machinery में हर तरह का प्लांट आ सकता है, हर तरह का प्लांट एंड मशीनरी आ सकता है, आ सकता है, इंक्लूड हो सकता है, but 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 does not include, इसमें शामिल नहीं होगा बिलो, डज नॉट इंक्लूड, इसमें शामिल नहीं होगा बिलो। क्या शामिल नहीं होगा?
Second hand plant and machinery whether Indian और इंपोर्टेड। तो अगर आपने second hand plant and machinery खरीदा है, चाहे वो इंडियन है चाहे वो इंपोर्टेड है, क्यों लिखा है यहां पर इंपोर्टेड, समझने की कोशिश करिए। आपने चाइना की, आपने चाइना की कोई सेकेंड हैंड मशीन इंडिया में मंगाई, आपने चाइना से कोई सेकेंड हैंड मशीन इंडिया में मंगाई, आप कहेंगे कि सर इंडिया के लिए तो ये नई है, इंडिया के लिए तो ये न्यू मशीनरी है, चाइना में सेकेंड हैंड थी लेकिन इंडिया में तो नई हो गई। तो लॉ कहता है चाहे आपने इंडिया में से सेकेंड हैंड मशीन खरीदी, चाहे आपने इंडिया के बाहर से सेकेंड हैंड मशीन खरीदी, अगर मशीन सेकेंड हैंड है तो वो प्लांट एंड मशीनरी में इंक्लूड नहीं किया जाएगा और आपको एडिशनल डेप्रीसिएशन नहीं दिया जाएगा। मैं एक सवाल पूछूंगा आपसे, सोच के बताना। मैं अगर सेकेंड हैंड मशीनरी खरीद रहा हूं तो उस मशीनरी को प्लांट एंड मशीनरी नहीं माना जाएगा for the purpose of additional depreciation, या उसे वैसे भी प्लांट एंड मशीनरी नहीं माना जाएगा? तो मैं अगर सेकेंड हैंड मशीन खरीद रहा हूं, उसे आप कह रहे हैं प्लांट एंड मशीनरी नहीं माना जाएगा for the purpose of additional depreciation, या उसे वैसे भी प्लांट एंड मशीनरी नहीं माना जाएगा? Only for this section, only for this section. बिल्कुल सही जवाब है सर। जनरली तो उसे प्लांट एंड मशीनरी मानेंगे, लेकिन इस सेक्शन के लिए जो सेक्शन हम पढ़ रहे हैं उसके लिए उसे नया प्लांट एंड मशीनरी नहीं माना जाएगा। बताइए नॉर्मल डेप्रिसिएशन मिलेगा या वो भी नहीं मिलेगा? नॉर्मल डेप्रिसिएशन मिलेगा या वो भी नहीं मिलेगा? वो मिल जाएगा। तो पहली क्या चीज हटा दी गई है? Second hand machine. तो अगर आप second hand plant and machine खरीदते हैं, चाहे वो इंडिया का है चाहे इंपोर्टेड है, हम आपको उस पर एडिशनल डेप्रिसिएशन नहीं देंगे। Next point, any machinery और plant installed in the office premises. तो अगर आपकी कोई मशीनरी या कोई भी प्लांट इंस्टॉल्ड है ऑफिस प्रीमाइसेस में, ऑफिस प्रीमाइसेस में इंस्टॉल्ड है, that is the और रेजिडेंशियल एकोमोडेशन में इंस्टॉल्ड है और इन एनी गेस्ट हाउस में इंस्टॉल्ड है, that is the plant and machinery must be installed in factory. इसका मतलब अगर आपका कोई प्लांट एंड मशीनरी है जो फैक्ट्री के अलावा कहीं और इंस्टॉल्ड है, किसी बिल्डिंग में है जो रेजिडेंशियल बिल्डिंग है, किसी गेस्ट हाउस में है जहां पर आपके मेहमान आके रुकते हैं, या आपके ऑफिस में है, ऑफिस में है, फैक्ट्री में नहीं है। क्या फैक्ट्री और ऑफिस अलग-अलग होते हैं या एक ही होते हैं?
क्या फैक्ट्री एंड ऑफिस अलग अलग होते हैं, एक ही होते हैं? अलग होते हैं। तो अगर आपके ऑफिस में इंस्टॉल्ड है, फैक्ट्री में नहीं है, तो भी हम उसे नया प्लांट एंड मशीनरी नहीं मानेंगे और हम आपको एडिशनल डेप्रिसिएशन नहीं देंगे। मैं एग्जांपल दूंगा, सोच के बताएंगे आप मुझे। एसी प्लांट एंड मशीनरी हो सकता है या नहीं? Air conditioner plant and machinery हो सकता है या नहीं? गलत कह रहे हैं प्रीथल, गलत कह रहे हैं चंचल, हो सकता है। अगर वो एसी मेरी फैक्ट्री में इंस्टॉल्ड है then it will be a plant and machinery. अगर वो मेरी फैक्ट्री में इंस्टॉल्ड नहीं है, ऑफिस में है, then it will not be a plant and new plant and machinery for this section. Clear है? बताइए, हम क्लियर हैं? कार, कार, मोटर कार, जल्दी से बोलिए, motor car, motor car, can it be a plant and machinery for this section? क्या एक motor car plant and machinery हो सकती है इस सेक्शन के लिए? यस और नो? नहीं हो सकती। सर फैक्ट्री में क्या यूज करोगे कार का? फैक्ट्री में क्या यूज होगा कार का? नहीं हो सकती। क्लियर है? बिल्कुल ठीक। तो दूसरे नंबर पर क्या बाहर कर दिया? ऐसी कोई भी प्लांट एंड मशीनरी जो कि आपने अपने ऑफिस प्रेमाइसिस में या अपने रेजिडेंशियल अकोमोडेशन में या किसी गेस्ट हाउस में इंस्टॉल की है। तो सीधी सीधी बात यहां पर यह कहना चाहते हैं, अगर कोई प्लांट एंड मशीनरी आपकी फैक्ट्री में इंस्टॉल्ड नहीं है तो वो आपकी प्लांट एंड मशीनरी नहीं है for this section, only for this section. Point number C, any office appliances including computer and computer software. तो अगर आपने ऑफिस में अप्लायंसेस लगा रखे हैं, ऑफिस में अप्लायंसेस क्या हो सकते हैं? एयर कंडीशन हो सकता है ऑफिस में, ऑफिस में कंप्यूटर हो सकते हैं, लैपटॉप हो सकता है, ऑफिस में और भी अप्लायंसेस हो सकते हैं, मे बी एयर फ्रेशनर लगा रखा हो आपने, एयर फिल्टर लगा रखे हो अपने ऑफिस में, तो इन्हें भी हम प्लांट एंड मशीनरी नहीं मानेंगे। क्यों नहीं मानेंगे? Because these are not installed in the factory. केवल प्लांट एंड मशीनरी इस सेक्शन का मतलब इनका है कि जो केवल और केवल, केवल और केवल कहां पर इंस्टॉल्ड हो, फैक्ट्री के अंदर। बताइए, मैंने एक कंप्यूटर लगा रखा है मशीन पर, जो मशीन चलती ही कंप्यूटर से है, बताइए उस कंप्यूटर को आप प्लांट एंड मशीनरी मानेंगे या नहीं मानेंगे?
मैंने एक कंप्यूटर लगा रखा है मशीन के ऊपर और मशीन चलती ही कंप्यूटर से है, उसे प्लांट एंड मशीन माना जाएगा। एनी व्हीकल, तो ये तो मैंने आपको पहले ही आंसर कर दिया। व्हीकल अगर आपका कोई होगा तो उसे भी हम प्लांट एंड मशीनरी नहीं मानेंगे, क्योंकि व्हीकल फैक्ट्री के अंदर इंस्टॉल हो ही नहीं सकता। शिप और एयरक्राफ्ट, अगर आपके पास शिप और एयरक्राफ्ट हैं, इन्हें भी प्लांट एंड मशीन नहीं माना जाएगा। ठीक है, एक छोटा सा एग्जांपल समझिएगा। मैंने एक प्लांट एंड मशीन खरीदा, वैल्यू है उसकी मान के चलिए पांच हजार रुपए। आपको पता है कंपनी एक्ट ऐसा कहता है, कंपनी एक्ट और income tax दोनों ऐसा कहते हैं कि अगर किसी असेट की वैल्यू नेग्लिजिबल है, नेग्लिजिबल, नेग्लिजिबल का क्या मतलब होता है, अगर मैं बाकी चीजों से कंपेयर करूं तो उसकी वैल्यू बहुत थोड़ी है, इमेटेरियल है, इमेटेरियल, तो उसे आप सीधा पी एंड एल में डेबिट कर सकते हैं, उसे कैपिटलाइज करने की जरूरत आपको नहीं पड़ेगी, आप उसे सीधा पी एंड एल में डेबिट कर सकते हैं अगर उसकी वैल्यू इमेटेरियल है। इमेटेरियल का मतलब अपने आप में उसकी वैल्यू सिग्निफिकेंट नहीं है। अब मान लीजिए मैं पांच हजार रुपए का कोई प्लांट खरीदूं और मेरी फैक्ट्री में पचास पचास लाख रुपए के प्लांट चलते हैं, पांच पांच लाख रुपए के प्लांट चलते हैं, क्या उसके सामने पांच हजार रुपए की प्लांट की कोई वैल्यू होगी? नहीं। तो income tax ये कहता है if the value is immaterial, if the value is immaterial, तो आप एक काम करिए, सीधा उसे पी एंड एल में डेबिट कर दीजिए, सीधा उसे पी एंड एल में खर्चा मान लीजिए। इंस्टेड ऑफ क्लेमिंग डेप्रीसिएशन आप उसे सीधा खर्चा मान लीजिए, एक ही साल में खत्म कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। अब मुझे बताइए, मैंने एक प्लांट एंड मशीनरी खरीदा जिसकी पांच हजार रुपए वैल्यू है और मैंने उसे पी एंड एल में सीधा डेबिट कर दिया है, क्या मैं इसके ऊपर एडिशनल डेप्रिसिएशन लूं या नहीं लूं? क्या मैं इसके ऊपर एडिशनल डेप्रिसिएशन लूं या नहीं लूं? नहीं। लॉ मना करता है आपको, लॉ कहता है any plant and machinery, any plant and machinery जिसकी actual cost of which allowed to be debited to P and L account, तो जिसकी आपने actual cost P and L में डेबिट कर दी है, जिसकी actual cost P and L में डेबिट कर दी है, वो उस असेट पर हम आपको एडिशनल डेप्रिसिएशन नहीं देंगे।
नॉर्मल भी नहीं मिलेगा, बिल्कुल सही जवाब। एडिशनल तो छोड़ो साहब, नॉर्मल भी नहीं देंगे हम आपको, क्योंकि हमने आपका पूरा खर्चा मान, मान लिया पी एंड एल में डेबिट करके, तो नॉर्मल भी आपको नहीं मिलेगा। लास्ट वाला पार्ट देखिएगा, एनी मशीनरी और plant the whole और part of the actual cost which is allowed as a deduction in computing the income chargeable under the head PGBP of any one previous year. तो अगर किसी असेट को, अगर किसी असेट को हमने किसी और प्रीवियस ईयर में अलाउ कर दिया था, अलाउ कर दिया था एज डिडक्शन, तो आप उसकी डिडक्शन पूरी क्लेम कर चुके हैं। कोई पर्टिकुलर असेट है, आप उसका बेनिफिट किसी और साल में पूरा का पूरा उठा चुके हैं। अब क्या उस असेट को अगर आप दोबारा अपने पास ले आएंगे जिसका बेनिफिट आप ऑलरेडी चुके हैं पर उस पर एडिशनल डेप्रिसिएशन ले सकते हैं? नहीं ले सकते। सीधी बात है सर, income tax आपको एक असेट पर एक बार बेनिफिट देगा। income tax आपको, जस्ट वन सेकेंड, यस, तो income tax आपको एक पर्टिकुलर असेट पर एक बार बेनिफिट देगा। अगर आपने किसी एक पर्टिकुलर प्रीवियस ईयर में उसकी कॉस्ट को एज ए डेप्रीसिएशन या एज ए बेनिफिट या as a P and L debit claim कर लिया है, तो उस असेट पर आप फिर दोबारा कभी एडिशनल डेप्रीसिएशन क्लेम नहीं कर पाएंगे। रीइंट्रोड्यूस का क्या मीनिंग है समझिए। मेरे पास एक असेट्स थी, मैंने उसे अपने पर्सनल यूज के लिए कन्वर्ट कर लिया अपनी डोमेस्टिक असेट में। मतलब मैंने अपने बिजनेस से असेट उठाई, घर पर ले गया और, और दो साल बाद, दो साल बाद टू इयर्स लेटर मैं उसे बिजनेस में फिर से ले आया, कन्वर्ट कर लिया मैंने अपनी कैपिटल एसेट को as a business capital asset. तो ये हो गया रीइंट्रोड्यूस। सरकार कह रही है ऐसे काम नहीं चलेगा, दो जगह से फंस जाओगे, एक तो रीइंट्रोड्यूस हुआ है तो भी हम आपको नहीं देंगे, और दूसरा ये नया भी नहीं कहलाएगा। It is, it will not be called as new, क्योंकि न्यू का क्या मतलब था, कंप्लीटली न्यू। ये तो आपकी पुरानी एसेट है, पहले आप यूज कर रहे थे, फिर घर में ले गए, फिर घर से बिजनेस में ले आए, तो ये तो पुरानी एसेट है। तो सरकार यहां पर यह कहना चाहती है कि अगर हमने आपको किसी प्लांट एंड मशीनरी का बेनिफिट पहले कभी दे दिया है, पहले कभी भी दे दिया है, कभी भी दे दिया है, तो उस असेट पर हम आपको दोबारा कभी कोई बेनिफिट नहीं देंगे, मतलब एडिशनल डेप्रिसिएशन का बेनिफिट नहीं देंगे। क्लियर है? नॉर्मल मिलेगा, नॉर्मल मिलेगा, एडिशनल मना है, नॉर्मल तो मिलेगा। बताइए कोई डाउट है यहां तक किसी को? एक नीचे और पॉइंट पढ़िएगा, SSC, SSC engaged in printing and printing of printing और प्रिंटिंग एंड पब्लिशिंग। तो अगर कोई एसएससी प्रिंटिंग के बिजनेस में है या प्रिंटिंग एंड पब्लिशिंग के बिजनेस में है, तो an assessee engaged in the business of manufacturing और production of an article और thing is eligible to claim additional depreciation under section this in addition to the normal depreciation under section 32(1। तो जो एडिशनल डेप्रिसिएशन होता है ये in addition to normal depreciation मिलता है। तो जो एडिशनल डेप्रिसिएशन होता है that is in addition to normal depreciation. Normal अलग है, उसके अलावा हम आपको दे रहे हैं, तभी तो इसका नाम है additional. So the CBDT has vide circular clarified that the business of printing or printing and publishing amounts to manufacture and production of article or thing. So therefore they are eligible for the additional depreciation. तो अगर कोई प्रिंटिंग एंड मैन्युफैक्चरिंग का बिजनेस करता है, प्रिंटिंग एंड पब्लिशिंग का बिजनेस करता है, तो आप उसे क्या मानेंगे कि वो मैन्युफैक्चरिंग कर रहा है या सर्विस दे रहा है? मैन्युफैक्चरिंग कर रहा है। सर्कुलर ऐसा कहता है कि वो मैन्युफैक्चरिंग माना जाएगा, और अगर वो मैन्युफैक्चरिंग माना जाएगा तो आप उसे एडिशनल डेप्रिसिएशन देंगे। आपको GST की क्लास में एक बात पढ़ाई होगी राहुल सर ने कि अगर कोई प्रिंटिंग का काम करता है, विजिटिंग कार्ड या शादी के कार्ड प्रिंट करने का काम करता है, तो आप उसे गुड्स में क्लासिफाई करते हैं या सर्विस में क्लासिफाई करते हैं?
आप उसे गुड्स में क्लासिफाई करते हैं, सर्विस में क्लासिफाई करते हैं, सप्लाई ऑफ गुड्स में करते हैं। अनफॉर्चुनेटली जब जिस दिन राहुल सर ये बात पढ़ा रहे थे उस क्लास में मैं भी था उस मोमेंट पर, तो मैंने एग्जाम्पल सुन लिया। अब मैं उसी एग्जाम्पल को यहां पर कोरिलेट करके बताऊं तो आप बताइए, हमारा income tax का सीबीडीटी भी उसे गुड्स मान रहा है या सर्विस मान रहा है? Income tax वाले भी उसे गुड्स मान रहे हैं या सर्विस मान रहे हैं? प्रिंटिंग को गुड्स मान रहे हैं, तभी तो वो आपको एडिशनल डेप्रिसिएशन की डिडक्शन दे रहे हैं। अगर मान लो income tax वाले कह रहे होते नहीं, it is not a amount of supply of good goods, it is a supply of services, तो बताइए एडिशनल डेप्रिसिएशन मिल पाता आपको? नहीं मिल पाता। तो इसका मतलब एक बात तो पक्की है कि सर GST वाले भी इसे गुड्स मान रहे हैं और income tax वाले भी इसे गुड्स ही मान रहे हैं। क्लियर है हम यहां तक? चलें आगे। अब सवाल ये उठता है कि सर बहुत देर से हमने ये तो समझ लिया एडिशनल डेप्रिसिएशन मिलेगा, बट कितना एडिशनल डेप्रिसिएशन कितना मिलेगा, हाउ मच? लॉ बताएगा? यस। सुनिए, 20% एडिशनल डेप्रिसिएशन है, 20% एडिशनल डेप्रिसिएशन है। सर 20% किसका? 20% किसका? जो ओरिजिनल डेप्रिसिएशन मिल रहा था उसका 20% एडिशनल मिलेगा, या ओरिजिनल कॉस्ट जो मेरी थी उसका 20% एडिशनल है? सोच के बताइए क्या हो सकता होगा, क्या हो सकता होगा आपके हिसाब से क्या होना चाहिए? 20% ऑफ नॉर्मल डेप्रिसिएशन या 20% ऑफ कॉस्ट? आपके हिसाब से क्या होना चाहिए? बुक मत देखिएगा, बुक मत देखिएगा और बताने की कोशिश करिए। 20% किसका होना चाहिए? जो मेरे को नॉर्मल डेप्रिसिएशन मिला उसका 20% या कॉस्ट का 20%? क्लोजिंग वैल्यू ऑफ नॉर्मल नहीं, नहीं, additional depreciation is 20% of cost.
Additional depreciation is the twenty percent of cost. तो बताइए, अगर आपको प्लांट एंड मशीनरी पर पंद्रह परसेंट का डेप्रिसिएशन मिल रहा था तो आपको एडिशनल डेप्रिसिएशन कितना मिलेगा? आपको एडिशनल डेप्रिसिएशन कितना मिलेगा? लॉजिक बिहाइंड इट, एक इंसेंटिव देना चाहती है बस सरकार आपको, जिससे कि आप नई प्लांट एंड मशीनरी ज्यादा से ज्यादा लगाएं, जिससे कि आप नई प्लांट एंड मशीनरी ज्यादा से ज्यादा लगाएं। इसके लिए सरकार आपको वन टाइम बेनिफिट देना चाहती है। अच्छा, एक बात और बताइए, क्या ये एडिशनल डेप्रिसिएशन हर साल मिलेगा या एक प्लांट के ऊपर एक ही बार मिलेगा? It will be a one time additional depreciation या हर साल देते रहेंगे? It will be a one time. तो ये क्योंकि वन टाइम है इसीलिए ज्यादा है, इसीलिए ज्यादा है, ठीक है। तो आपको बताइए, प्लांट एंड मशीनरी पर नॉर्मली पंद्रह परसेंट का डेप्रीसिएशन मिल रहा था, तो आपको पंद्रह तो मिलेगा ही मिलेगा, साथ में बीस परसेंट और मिलेगा, आपको बीस परसेंट और मिलेगा। तो बताइए पहले साल में आपको टोटल डेप्रिसिएशन कितना मिल जाएगा? पहले साल में आपको टोटल डेप्रिसिएशन कितना मिल जाएगा? थर्टी फाइव परसेंट। आपकी बिल्डिंग पर, आपकी बिल्डिंग पर दस परसेंट का डेप्रिसिएशन है, आपको एडिशनल बीस और मिल जाएगा, एडिशनल बीस और मिल जाएगा, तो टोटल कितना मिल जाएगा? तीस। बिल्डिंग पर नहीं मिलेगा, बिल्डिंग पर नहीं है। हाँ जी, अब आप क्या कह रहे थे आंचल, डायरेक्ट का क्या मतलब है? डायरेक्ट, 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 हाँ आंचल, कॉस्ट पर डेप्रिसिएशन चार्ज होगा। हाँ जी, कॉस्ट पर ही होगा। पंद्रह परसेंट किस पर करते हैं? अच्छा नहीं, डायरेक्ट कॉस्ट पर नहीं होगा, होगा उसी डब्ल्यू डी वी पर ही। ओहो अच्छा, आप यहां से समझ रहे हैं। सुनिए, कॉस्ट का मतलब मेरी डब्ल्यू डी वी ही है। चलो मैं यहां पे ठीक कर देता हूं वरना आप कंफ्यूज रहेंगे। It is not cost of W D V, closing value. हाँ, डायरेक्ट नहीं होगा। Income tax डायरेक्ट में खेलता ही नहीं है। Income tax कहते हैं हमें डायरेक्ट में मजा ही नहीं आता, हम तो क्लोजिंग डब्ल्यूडीवी पर काम करेंगे। बताइए क्लियर है या नहीं?
डेप्रिसिएशन क्लेम करना जरूरी है, मैंडेटरी है या मर्जी है? मन हो तो कर लो, मन हो तो छोड़ दो। क्या डेप्रिसिएशन क्लेम करना या चार्ज करना मैंडेटरी है या मन हो तो चाहे कर लो, नहीं तो छोड़ दो? मैंडेटरी है। क्या एडिशनल डेप्रिसिएशन मैंडेटरी है? क्या एडिशनल डेप्रिसिएशन मैंडेटरी है? Yes, if condition satisfy then it is mandatory. Sir जैसे डेप्रिसिएशन मैंडेटरी है ऐसे ही एडिशनल डेप्रिसिएशन भी मैंडेटरी है। अगर सिचुएशंस ऐसी हैं तो आपको एडिशनल डेप्रिसिएशन देना पड़ेगा, आपको एडिशनल डेप्रिसिएशन लगाना पड़ेगा। आप अगर ये चाहें कि मैं डेप्रिसिएशन ना चार्ज करूं तो ऐसा आप नहीं कर सकते, आपको डेप्रिसिएशन देना ही पड़ेगा। आंचल क्या पूछ रहे हैं आप कि सर सिर्फ एड परचेस के लिए है? मैं समझा नहीं। एडिशनल डेप्रिसिएशन न्यू परचेस के लिए है, यस, जो आप नई असेट खरीदेंगे उसके लिए है, नई प्लांट एंड मशीनरी, असेट भी नहीं, only plant and machinery, not on the opening value. हाँ सही बात है ना। देखिए आप समझिए, आपके पास डब्ल्यू डी वी थी पांच लाख रुपए, आपने उसमें एडिशन किया न्यू प्लांट का दो लाख रुपए, तो मैं जो आपको एडिशनल डेप्रिसिएशन बीस परसेंट दूंगा वो इस पूरे पांच पर थोड़ी दूंगा, मैं केवल आपको दो लाख रुपए वाले पर दूंगा, क्योंकि ये ही तो आपकी न्यू प्लांट एंड मशीनरी है, इस पर मैं बीस परसेंट कैलकुलेट करके आपको डेप्रिसिएशन दूंगा। टोटल पर नहीं देना है, टोटल पर नहीं देना है, देना आपको उसी पर्टिकुलर असेट पर है जो आपके ब्लॉक में जुड़ी है। अगर sir new plant and machinery आपने अपने आप कंस्ट्रक्ट की हो तो एडिशनल डेप्रिसिएशन मिलेगा क्या? आप खुद बताइए, लॉ आपके सामने है। यहां पर new additional plant and machinery के आगे क्या लिखा है?
न्यू प्लांट एंड मशीनरी के आगे क्या लिखा है? परचेज। तो बताइए क्या ये परचेज की ही बातें कर रहा है या सेल्फ जनरेटेड की भी बातें कर रहा है? क्या ये परचेज की ही बातें कर रहा है या सेल्फ जनरेटेड की भी बातें कर रहा है? Only purchase, only purchase. चंचल, थोड़ा सा टेक्निकल आंसर दूंगा, समझ जाओगे और आपकी इस क्वेरी का आंसर भी आ जाएगा। आप कैपिटल एसेट बनाते हो कभी खुद? आप प्लांट एंड मशीनरी बनाते हो कभी खुद? यस, बनाते हैं। बताइए प्लांट एंड मशीनरी अगर आप बनाएंगे तो आपको क्या चाहिए? Raw material. और मेरे सवाल को सुनते ही आप आंसर समझ जाएंगे। जब आप रॉ मटेरियल खरीदते हैं तो क्या आप रॉ मटेरियल में डेबिट करेंगे या आपको पता है कि आप इस रॉ मटेरियल से मशीन बना रहे हैं तो उसे पहले दिन से कैपिटलाइज करना शुरू कर देंगे? बताइए, जब आप रॉ मटेरियल खरीद रहे हैं और आपको पता है आप प्लांट एंड मशीनरी बना रहे हैं तो आप उसे पहले दिन से कैपिटलाइज करना शुरू कर देंगे। और जब पहले दिन से ही आप उसे कैपिटलाइज करना शुरू कर देंगे तो वो पहले दिन से आपकी बुक्स में असेट दिखाई देगी, और जब असेट दिखाई देगी तो ऑटोमेटिकली उस पर तो आपको डेप्रीसिएशन मिल ही रहा होगा, और जब डेप्रीसिएशन मिल ही रहा है आपको तो फिर चिंता वाली बात ही क्या है, आपका नुकसान थोड़ी हुआ, आपको डेप्रीसिएशन मिल गया। हाँ, एडिशनल नहीं मिलेगा, एडिशनल नहीं मिलेगा, नॉर्मल मिलता रहेगा। क्लियर? आइएगा मेरे साथ। मैंने आपको बताया अमाउंट ऑफ एडिशनल डेप्रिसिएशन, और कितना मैंने बताया आपको amount of additional depreciation? The amount of additional depreciation is 20%। केवल इतनी लाइन देखिएगा, बाकी मत देखिएगा अभी। Amount of additional depreciation is 20% और अंडरलाइन करिएगा, it is a one time, एक बार मिलने वाली चीज है ये, एक साल में एक बार मिलेगा या जिंदगी भर में एक बार मिलेगा या एक एसेट के लिए एक बार मिलेगा या एक असेसी को बस एक बार मिलेगा। One asset one time additional depreciation, बिल्कुल ठीक है।
ध्यान से मेरे सवाल का जवाब देंगे। अगर आपका पुट टू यूज 180 दिन से कम होता है तो आपको डेप्रीसिएशन पूरा मिलता है या आधा मिलता है? अगर आपका पुट टू यूज एक 180 दिन से कम होता है तो आपको डेप्रीसिएशन आधा मिलता है। अगर आपका पुट टू यूज 180 दिन से कम है तो आपको जो एडिशनल डेप्रीसिएशन दें ये पूरा दे दें या ये भी आधा कर दें? ये पूरा दे दें या ये भी आधा कर दें? ये भी आधा कर दो सर। जब आपने नॉर्मल को आधा कर दिया तो फिर एडिशनल वाले में कोई अलग से अलग से वैरायटी थोड़ी है, उसमें कोई अलग से क्वालिटी थोड़ी है, उसको भी यही काम करो, आधा दे दो। एक बात बताइए, मिलना था 20, मिलेगा कितना? आधा, 10, तो बाकी 10 कहां जाएगा? मिलना था 20 लेकिन पुट टू यूज था 180 दिन, तो आपने दे दिया आधा, बाकी आधा कहां जाएगा? खत्म हो जाएगा क्या? नहीं, अगले साल देंगे, अगले साल देंगे हम आपको। तो नॉर्मल डेप्रीसिएशन में क्या होता है, अगर आपका पुट टू यूज 180 दिन से कम होता है तो हम आपको हाफ डेप्रीसिएशन देते हैं, लेकिन अगर आपका ये एडिशनल डेप्रीसिएशन रहा तो 180 दिन से कम होने पर हम आपको हाफ दे देंगे करंट ईयर में, और बाकी जो हाफ होगा वो हम आपको नेक्स्ट ईयर में देंगे। आओ कैसे देंगे ये पूछ रहे हो या हाफ लिखना चाह रहे थे? कैसे देंगे? बहुत सिंपल है। आपने 1 लाख रुपए की कोई मशीन खरीदी, आपको पता है 20% का डेप्रीसिएशन आपको एडिशनली मिलेगा 20,000 का, तो आप जब डेप्रीसिएशन अलाउ करोगे तो केवल 10,000 रुपए लेना और 10,000 रुपए के आगे लिख देना कैरी फॉरवर्ड। अगले साल जब डेप्रीसिएशन निकलेगा तो उस साल का डेप्रीसिएशन उसमें जोड़ देना 10,000 रुपए ब्रॉट फॉरवर्ड, बस। क्लियर? तो ये आपका प्रीवियस ईयर 21-22 का डेप्रीसिएशन रहा, यहां पर आप 10,000 कम देना और अगले साल प्रीवियस ईयर 22-23 आ जाएगा, इस साल में आप 10,000 रुपए जोड़ देना, हो गया आपका काम। बताइए कोई डाउट है यहां तक?
अगर आपका ईयर ऑफ परचेज, अगर आपका ईयर ऑफ परचेज और आपका पुट टू यूज ईयर अलग-अलग होते हैं और आपका पुट टू यूज 180 दिन से कम होता है, तो क्या आप वहां पर आधा डेप्रिसिएशन करते हो या नहीं करते हो? फुल देते हो। तो एडिशनल में भी पूरा दोगे या एडिशनल में हाफ कर दोगे? अगर आपका ईयर ऑफ परचेज अलग है, आपका ईयर ऑफ परचेज अलग है और आपका पुट टू यूज ईयर अलग है, लेकिन पुट टू यूज 180 दिन से कम है, तो आप नॉर्मल में तो आधा करते हो, क्या सॉरी नॉर्मल में आधा नहीं करते हो, तो क्या एडिशनल में आधा करोगे या नहीं करोगे? नहीं करेंगे सर, पूरा दे देंगे, पूरा दे देंगे। जैसे नॉर्मल चलेगा, जैसे नॉर्मल चलेगा वैसे ही एडिशनल चलेगा, जैसे नॉर्मल चलेगा वैसे ही एडिशनल चलेगा। पढ़िएगा, asset put to use for 180 days और मोर ड्यूरिंग द ईयर, तो हम आपको पूरा 20% डेप्रिसिएशन दे देंगे of actual cost, of actual cost. अगर आपका put to use less than 180 days है, अगर आपका पुट टू यूज 180 दिन से कम है, तो उस केस में हम आपको वन टाइम एडिशनल डेप्रिसिएशन 10% का देंगे of the actual cost and balance 10% shall be allowed in the next previous year. तो जो बाकी 10% बचेगा वो हम अगले साल दे देंगे। If the asset has been acquired during the other previous year but has been put to use in the another previous year, और वहां पर भले ही उसका पुट टू यूज 180 दिन से कम है या भले ही उसका पुट टू यूज 180 दिन से ज्यादा है, हम आपको पूरा का पूरा 20% एडिशनल डेप्रिसिएशन उसी साल में दे देंगे जिस साल में एसेट पुट टू यूज की जाएगी। बताइए यहां तक बातें क्लियर हैं आपको या नहीं? बताइए एडिशनल डेप्रिसिएशन नॉर्मल डेप्रिसिएशन के अलावा मिलेगा या नॉर्मल या एडिशनल में से एक ही मिलेगा?
In addition to normal. लिखी हुई है मैंने ये बात। The amount of additional depreciation is in addition to the normal depreciation. समझ आ गई आपको ये बात, हाँ या ना? क्वेश्चन नंबर वन नाम दे दीजिएगा इसे, पहला ही क्वेश्चन है हमारे PGBP का। सो, पढ़िएगा मेरे साथ question. Mister X is a proprietor engaged in the manufacturing business and furnishes the following particular. उन्होंने आपको ये कुछ जानकारी दी है। तो एक्स बिजनेसमैन है, प्रोप्राइटरशिप में बिजनेस करता है, उसने आपको ये कुछ जानकारी दी है। जानकारी क्या है देखिए, opening WDV of the plant and machinery as on एक चार दो हजार इक्कीस तीस लाख रुपए। New plant and machinery purchased and put to use on this date twenty lakh rupees. New plant and machinery acquired and put to use on पंद्रह बारह दो हजार इक्कीस आठ लाख रुपए। Computer acquired and installed in office premises दो जनवरी दो हजार बाईस तीन लाख रुपए। Compute the amount of depreciation and additional depreciation as per Income Tax Act for AY 22-23. Assume that all assets were purchased by way of a account pay check. ये मान के चलना कि आपने सारी पेमेंट अकाउंट पे चेक से करी है। इस बात का क्या फर्क पड़ेगा आपको आगे चल के मैं एक सेक्शन सिखाऊंगा, वहां पर इसका यूज आएगा कि आपने सारी पेमेंट अकाउंट पे चेक से करी है, ये आप ऐसा क्यों मान रहे हैं। ठीक है, आइए कैलकुलेट करते हैं amount of depreciation and additional depreciation. Question number one, calculation of depreciation and additional depreciation for the A Y बाईस तेईस। तो डेप्रीसिएशन निकालिए। कैसे निकालते हैं हम डेप्रीसिएशन? हम कहते हैं ओपनिंग डब्ल्यूडीवी। ओपनिंग डब्ल्यूडीवी कितनी है मेरे पास? Opening WDV thirty lakh rupees. Add करता हूं मैं इसके अंदर एडिशंस, परचेज। तो आपने क्या क्या परचेज किया? आपने 20 लाख की एक एसेट, 8 लाख की एक एसेट, 3 लाख की एक एसेट्स खरीदी। तो 20 लाख, 8 लाख, 3 लाख, टोटल कितने की? टोटल आपने कितने की एसेट्स खरीद ली? 31 लाख। क्या कुछ बेचा भी है? नहीं। माइनस करिए डिलीशंस, तो बताइए क्लोजिंग वैल्यू कितनी बची? 61 लाख। अब निकालिए इस पे डेप्रीसिएशन। वैसे मैं बताऊं, ये वाला जो हमने हिस्सा किया यहां पर, ये वाला जो हमने पोर्शन किया, that was not the requirement of the examiner. Examiner आपसे ये नहीं पूछ रहा था, एग्जामिनर तो आपसे केवल डेप्रीसिएशन पूछ रहा था। तो अगर आप इतने वाले हिस्से से भी काम शुरू करेंगे तो भी आपका आंसर सेम ही आएगा और नंबर भी आपको पूरे मिलेंगे। तो आइए डेप्रीसिएशन बताइए। इस 20 लाख रुपए पर मैं नॉर्मल डेप्रीसिएशन क्लेम करूंगा या नहीं करूंगा? इस 20 लाख रुपए पे मैं नॉर्मल डेप्रीसिएशन क्लेम करूंगा? यस। क्या मैं एडिशनल भी क्लेम करूंगा? क्या मैं एडिशनल भी क्लेम करूंगा? यस। तो बताइए, यहां पर मैं अगले पेज पर कर रहा हूं, मेरे साथ आइएगा। प्लांट एंड मशीनरी कौन सी वाली है? ये पहली वाली। तो प्लांट एंड मशीनरी जो कि मेरी है 20 लाख रुपए की, इस 20 लाख रुपए पे मैं 15% का डेप्रिसिएशन क्लेम करूंगा। पुट टू यूज इसका 180 दिन से ज्यादा है या कम है? पुट टू यूज इसका 180 दिन से ज्यादा है या कम है? ज्यादा है तो पूरा मिल जाएगा। 20 लाख का 15% कितना होगा? 20 लाख का 15% कितना होगा? 3 लाख। दूसरी एसेट्स मैंने खरीदी कितने की? 8 लाख रुपए की।
इस पर मेरे को पूरा डेप्रिसिएशन मिलेगा या आधा मिलेगा? आधा मिलेगा। कितना आ जाएगा? आठ लाख का पंद्रह परसेंट डिवाइड टू, साठ हजार रुपये। उसके बाद ये जो मैंने कंप्यूटर खरीदा इस पर भी तो डेप्रिसिएशन मिलेगा। ये मैं कंप्यूट कर रहा हूं नॉर्मल डेप्रिसिएशन। कंप्यूटर पे कितना है? कंप्यूटर पे कितना है? तीन लाख रुपए का कंप्यूटर है, इस पर डेप्रिसिएशन कितना मिलेगा? चालीस परसेंट। पूरा या आधा? आधा। क्यों आधा? पुट टू यूज एक सौ अस्सी दिन से कम है। तीन लाख का चालीस परसेंट डिवाइडेड बाई टू। क्या खत्म हो गया नॉर्मल डेप्रिसिएशन या कुछ बच गया है? बच गया है। हमारे पास ओपनिंग वैल्यू भी तो है। यस, तो ओपनिंग वैल्यू कितनी है मेरे पास? थर्टी लाख। थर्टी लाख पर कितना मिलेगा? पंद्रह परसेंट। आधा या पूरा? आधा या पूरा? थर्टी लाख का पंद्रह परसेंट साढ़े चार लाख रुपए। तो ये मेरा नॉर्मल डेप्रिसिएशन आ गया। तीन लाख साठ हजार, साठ हजार, साढ़े चार लाख, कितना आ गया? आठ लाख सत्तर हजार। निकालिए एडिशनल डेप्रिसिएशन। बताइए इस वाले दो लाख पर आपको एडिशनल मिलेगा? दो लाख का पंद्रह परसेंट और उसका ट्वेंटी परसेंट। सही है गलत है? सॉरी, बीस लाख का गलत है, इसका बीस परसेंट कितना आ गया? बीस लाख का बीस परसेंट आधा नहीं करोगे, आधा नहीं करोगे, आधा आधा। बताइए जो दूसरे वाले आठ लाख रुपए हैं इसका एडिशनल मिलेगा आपको पूरा या आधा? बताइए। आठ लाख का बीस परसेंट कितना हो गया? एक लाख साठ, और उसका आधा हो गया अस्सी। आइए जरा कंप्यूटर रह गया है, कंप्यूटर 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 नहीं मिलेगा। ओपनिंग बच गया, ओपनिंग सर, ओपनिंग दिख रहा है मुझे, मुझे ये ओपनिंग बार बार सपनों में आता है, कहता है एडिशनल डेप्रिसिएशन दे दो, कर दो टोटल। आठ लाख सत्तर हजार प्लस चार लाख प्लस अस्सी हजार, कितना आ गया? तेरह लाख पचास हजार। तो बारह नब्बे प्लस साठ कितना होता है? तेरह पचास ही होता है। बस फर्क इतना है, बारह नब्बे मशीन का है, साठ हजार कंप्यूटर का है। तो ये पकड़ो कंप्यूटर का साठ हजार ये रहा अलग से, और बाकी सब जोड़ोगे तो वो कितना आ जाएगा? बारह नब्बे। चल सकते हैं आगे, कोई कंफ्यूजन, कोई डाउट? आइए आज मैं आपको एक बहुत बहुत ही यूनिक और इंटरेस्टिंग सी चीज सिखाऊंगा। अब आपका सारा ध्यान होना चाहिए कॉन्सेप्ट के ऊपर, क्योंकि अब एक ऐसी चीज शुरू होने वाली है जो अक्सर बच्चे कहते हैं कि सर ये मुश्किल है, लेकिन और मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं अगर आपने मुझे एक घंटा फोकस के साथ दे दिया, बिल्कुल तसल्ली के साथ, कंसंट्रेशन के साथ, तो आपको ये चीज़ मुश्किल नहीं लगेगी। मैं आपके सामने दो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाऊंगा और आप मुझे बताएंगे दोनों ही प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में कितना प्रॉफिट है आपका।
Profit and loss account one, profit and loss account number two. By sale दस लाख रुपए, टू एक्सपेंस नौ लाख रुपए, टू नेट प्रॉफिट एक लाख रुपए। बाय सेल दस लाख रुपए, टू एक्सपेंस दस लाख रुपए, to net profit zero. By sale दस लाख रुपए, टू एक्सपेंस ग्यारह लाख रुपए, to net profit by net loss एक लाख रुपए। बाय सेल दस लाख रुपए, टू एक्सपेंस आठ लाख रुपए, टू डेप्रीसिएशन तीन लाख रुपए, दो लाख रुपए, सॉरी तीन ही थे, तीन ही है, तीन ही है, बाय नेट लॉस एक लाख रुपए ग्यारह। इसको मैं नौ लाख को चेंज कर रहा हूं, इसको मैं कर रहा हूं आठ लाख रुपए और यहां लिख रहा हूं डेप्रीसिएशन एक लाख रुपए। इस एक्सपेंस को मैं चेंज कर रहा हूं नौ लाख रुपए टू डेप्रीसिएशन एक लाख रुपए। प्रॉफिट बच गया, प्रॉफिट नहीं बचा, ठीक है, यहाँ लॉस हो गया।
यहाँ पर ठीक है, हाँ जी, आपके सामने मैंने चार प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बना दिए हैं। ये मान के चलिएगा कि जो डेप्रीसिएशन है वो एज पर income tax है, जो डेप्रीसिएशन है वो as per income tax calculate हुआ है। कहीं आप मुझसे ये कहने लगें कि सर ये तो चिंटू ने बनाया है और चिंटू वाला डेप्रीसिएशन एक्सेप्टेबल नहीं होगा, तो इसके लिए मैं पहले ही बता दूं depreciation as per income tax calculate किया गया है। There are four profit and loss account in front of you. बची हुई क्लास मेरी इन प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को ही समझाने में निकल जाएगी, बहुत ध्यान से समझना है और आपका फास्ट आंसर मुझे चाहिए इस कॉन्सेप्ट को आसानी से सम, समझाने के लिए, वरना रटने को दो मिनट लगेंगे, रट सकते हैं लेकिन रटना नहीं है। मुझे बताइए, पहला प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट आप ध्यान से देखिए, पहला प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट आपकी आंखों के सामने है, आपका दिमाग खुल जाना चाहिए। और मुझे बताइए, पहले प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में आपको प्रॉफिट हुआ है या लॉस हुआ है? पहले प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में आपको प्रॉफिट है या लॉस है? प्रॉफिट है। अगर डेप्रीसिएशन कहानी में ना होता, अगर डेप्रीसिएशन कहानी में ना होता तो भी आपको प्रॉफिट हो रहा होता या तो आपको लॉस हो जाता? अगर डेप्रीसिएशन कहानी में ना होता तो आपको प्रॉफिट होता या तो लॉस हो जाता? सर तो भी प्रॉफिट होता। मतलब कहानी में डेप्रीसिएशन है या नहीं है, मैं तो सर प्रॉफिट में ही हूं, तो इसका मतलब, इसका मतलब डेप्रीसिएशन की वजह से मुझे कोई फर्क नहीं पड़ा, डेप्रीसिएशन की वजह से मुझे कोई फर्क नहीं पड़ा। करेक्ट और रॉन्ग, सही या गलत? हाँ फर्क पड़ा, बस ये पड़ा प्रॉफिट कम हो गए, फर्क इतना पड़ा कि प्रॉफिट कम हो गए, लेकिन है हूं तो मैं अभी भी प्रॉफिट में ही हूं, तो मैं अभी भी प्रॉफिट में ही। चलिए खत्म हो गई बात। अगला प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट देखिए, क्या अगले प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में डेप्रीसिएशन, सॉरी आपको प्रॉफिट या लॉस है? क्या अगले प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में आपको प्रॉफिट या लॉस है? नहीं। अगर कहानी में डेप्रीसिएशन ना होता, अगर स्टोरी में से डेप्रीसिएशन वाले एक्टर को बाहर कर दे थोड़ी देर के लिए, तो बताइए क्या आपको लॉस हो जाता या क्या आपको लॉस हो जाता अगर डेप्रीसिएशन कहानी से बाहर चला जाता या कहानी में आ जाता? कुछ नहीं होता।
क्वेश्चन को दूसरे तरीके से पूछ रहा हूं, अगर कहानी में डेप्रीसिएशन आ गया, अगर कहानी में डेप्रीसिएशन आ गया तो क्या आपको लॉस हो गया? अगर कहानी में डेप्रीसिएशन आ गया तो क्या आपको लॉस हो गया? नहीं, मेरे को लॉस नहीं हुआ, मैं अभी भी जीरो प्रॉफिट पर हूं, लॉस में तो नहीं हूं, मैं लॉस में नहीं हूं। ये भी हमारा कहानी से बाहर हो गया। P and L three, profit and loss account number three, बताइए क्या आपको इस केस में, रुकिए एग्जांपल को थोड़ा सा चेंज करूंगा, थोड़ा सा, एक मिनट रुकिएगा, बस एक मिनट। हाँ ठीक है, एग्जांपल चेंज नहीं कर रहा हूं। P and L number three देखिए, अपनी आंखें खोल के, दिमाग खोल के, कंसंट्रेट होकर ध्यान से। क्या प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में आपको नेट लॉस है या प्रॉफिट है? क्या प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में नेट लॉस है या प्रॉफिट है? लॉस है। आपको प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में लॉस है। क्या इस लॉस की वजह, क्या इस लॉस का रीजन डेप्रिसिएशन है? क्या इस लॉस का रीजन डेप्रिसिएशन है? क्या इस लॉस की वजह डेप्रिसिएशन है? नहीं सर, बिल्कुल भी नहीं। क्यों नहीं है डेप्रिसिएशन इसकी वजह? Why there is no cause of depreciation behind this loss? क्योंकि sir profit and loss account में डेप्रिसिएशन नाम की चीज दिख ही नहीं रही हमें, और जब हमें डेप्रिसिएशन नहीं दिख रहा तो इसका मतलब मैं क्या मानूं कि ये जो मुझे लॉस हुआ है, ये जो मुझे लॉस हुआ है, ये किसकी वजह से हुआ है? खर्चों की वजह से। ये खर्चों की वजह से हुआ है। क्या ये डेप्रिसिएशन की वजह से हुआ है लॉस? बोलिए फिर से, क्या ये लॉस आपको डेप्रिसिएशन की वजह से दिख रहा है या ये तो नॉर्मली लॉस ही था? ये तो सर नॉर्मल लॉस था, डेप्रिसिएशन ने यहां पर कोई काम नहीं बिगाड़ा, डेप्रिसिएशन ने यहां पर कोई काम नहीं बिगाड़ा, ये तो नॉर्मल ही लॉस था। चलिए इसको भी हम काट देते हैं फिर। Profit and loss account number four आपकी आंखों के सामने, बताइए क्या यहां पर आपको लॉस है? क्या यहां पर आपको लॉस है? यस। क्या इसकी वजह डेप्रिसिएशन है? क्या इस लॉस की वजह डेप्रिसिएशन है? कैसे कह सकते हैं आप? How can you say this कि सर इस लॉस की वजह डेप्रिसिएशन है? खर्चे भी तो हो सकते हैं, खर्चे भी तो हो सकते हैं।
आंचल आप सही आंसर दे रहे थे पहले, अच्छा नहीं आपने सही दिया है, बिल्कुल बिल्कुल सही जवाब है सर। अगर डेप्रीसिएशन कहानी में से थोड़ी देर के लिए भगा दिया जाए, ये देखो डेप्रीसिएशन थोड़ी देर के लिए कहानी से भगा दिया जाए तो सर ये फिर लॉस नहीं होगा आपको। अगर डेप्रीसिएशन कहानी से थोड़ी देर के लिए भगा दिया जाए तो ये आपको लॉस नहीं होगा, ये तो आप बल्कि उल्टा उल्टा प्रॉफिट में आ जाओगे, दो लाख रुपए के प्रॉफिट में आ जाओगे। इसका मतलब सारे सारे के सारे फसाद की जड़ इस एक लाख रुपए के लॉस की वजह, इस एक लाख रुपए के लॉस की वजह केवल और केवल, केवल और केवल ये डेप्रीसिएशन है। अगर बेचारा डेप्रीसिएशन यहां ना आता तो आज ये profit and loss account profit में बैठा होता, लॉस में ना बैठा होता। अगर ये डेप्रीसिएशन कहानी में ना आता तो आज ये profit and loss account loss में ना बैठा होता, बल्कि किस में बैठा होता, प्रॉफिट में बैठा होता। तो इसका मतलब एक बात तो आप अच्छे से समझ गए कि यहां पर जो लॉस हुआ है इसका सीधा सीधा कारण, इसका सीधा सीधा जो कारण है वो डेप्रीसिएशन है। इसका मतलब डेप्रीसिएशन में ही कुछ गड़बड़ है। लॉ क्या कहता है, एक बात ध्यान से सुनिएगा। Income tax कहता है, केवल सुनिएगा, मैं लिखी हुई बातें आपको बाद में दिखाऊंगा, केवल सुनिएगा। Income tax कहता है कि अगर आपको कभी लॉस हो रहा होगा, अगर आपको कभी लॉस हो रहा होगा और उस लॉस की वजह डेप्रीसिएशन होगा, अगर आपको कभी लॉस हो रहा होगा और उस लॉस की वजह डेप्रीसिएशन होगा तो हम आपको लॉस होने नहीं देंगे, हम आपको लॉस होने नहीं देंगे, हम आपको डेप्रीसिएशन उतना ही अलाउ करेंगे जितने आपके पास प्रॉफिट्स होंगे। हम आपको डेप्रीसिएशन उतना ही अलाउ करेंगे जितने आपके पास प्रॉफिट्स होंगे, और जो आपका बच जाएगा डेप्रीसिएशन उसे हम अलग से उठाकर रख देंगे। मेरे सवाल का जवाब दीजिएगा। आपके पास प्रॉफिट है दो लाख रुपए, आपके पास डेप्रीसिएशन है तीन लाख रुपए, तो क्या आप लॉस में जा रहे हैं ड्यू टू डेप्रीसिएशन? क्या आप लॉस में जा रहे हैं due to depreciation? Yes. Law कहता है, लॉ कहता है कि अगर आपकी सिचुएशन लॉस में जा रही होगी just because of the depreciation, तो हम आपको डेप्रीसिएशन उतना ही अलाउ करेंगे जितना आपके पास प्रॉफिट होगा। तो बताइए मुझे कितना डेप्रीसिएशन अलाउ करेंगे?
दो लाख रुपए। मुझे कितना डेप्रिसिएशन अलाउ करेंगे? दो लाख रुपए। तो क्या मैं लॉस में आ जाऊंगा? नहीं सर, ना तो आप प्रॉफिट में रहेंगे ना आप लॉस में रहेंगे। और जो बाकी मेरा एक लाख रुपए का डेप्रिसिएशन बच गया है, क्योंकि डेप्रिसिएशन तो तीन लाख रुपए मिलना था, लेकिन मेरे पास क्योंकि प्रॉफिट सफिशिएंट नहीं थे जिसकी वजह से मुझे दो लाख रुपए का ही डेप्रिसिएशन मिला, एक लाख रुपए का मेरा डेप्रिसिएशन बच गया है। इस डेप्रिसिएशन को, इस डेप्रिसिएशन को हम नाम देते हैं अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन। ये एक ऐसा डेप्रिसिएशन है, ये एक ऐसा डेप्रिसिएशन है जो एब्जॉर्ब नहीं हो पाया है। एब्जॉर्ब का मतलब आप समझते हैं ना, समा जाना, मतलब किसी के साथ घुल मिल जाना। तो तीन लाख रुपए का डेप्रिसिएशन था, ये बेचारा तीन लाख रुपए इसके साथ घुल मिल नहीं पाया पूरा। कितना घुल मिल पाया? दो लाख रुपए। एक लाख रुपए घुल मिल नहीं पाया, एडजस्ट नहीं हो पाया। तो ये जो मेरा एक लाख रुपए डेप्रिसिएशन बच गया है, इसे मैं कहूंगा, इसे मैं कहूंगा अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन। ये मेरे लिए क्या कहलाएगा? Unabsorbed depreciation. मैं आपको कुछ एग्जांपल दूंगा, अब आप मुझे बताइए, अलग-अलग सिनेरियो आपके सामने आएंगे और आप मुझे बताएंगे कौन से सिनेरियो में कितना डेप्रिसिएशन अनएब्जॉर्ब्ड हो जाएगा। P and L दस लाख, डेप्रिसिएशन दो lakh, sorry P and L नहीं, प्रॉफिट, प्रॉफिट, प्रॉफिट दो लाख, डेप्रिसिएशन दो लाख, प्रॉफिट पांच लाख, डेप्रिसिएशन छह लाख, प्रॉफिट सात लाख, डेप्रिसिएशन पांच लाख, प्रॉफिट दस लाख, डेप्रिसिएशन पंद्रह लाख, प्रॉफिट पंद्रह लाख, डेप्रिसिएशन सत्रह लाख। एक और सिनेरियो ले लेते हैं, आखिरी वाले में रुकिए, प्रॉफिट सत्रह लाख, बताइए अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन कितना होगा। यहां पहला case, first case, how much will be the unabsorbed depreciation? क्यों, क्यों निल, वाई निल? सर आपके पास इतने प्रॉफिट हैं, आपके पास इतने प्रॉफिट हैं जिससे कि आप अपने डेप्रिसिएशन का खर्चा पूरा कर सकें। अच्छा, ये जो प्रॉफिट है ये बिफोर डेप्रिसिएशन है या आफ्टर डेप्रिसिएशन है? ये जो प्रॉफिट आप देख रहे हैं this is before depreciation या आफ्टर डेप्रिसिएशन?
ऑल एग्री, बिफोर डेप्रिसिएशन है। चलिए, तो बिफोर डेप्रिसिएशन आपके पास सर दस लाख रुपए का प्रॉफिट है और डेप्रिसिएशन है ही कितना, दो लाख रुपए, आराम से समाएगा। दस लाख रुपए सफिशिएंट है दो लाख पूरा करने के लिए, नथिंग विल बी अनएब्जॉर्ब्ड। आपके पास प्रॉफिट है दो लाख रुपए, डेप्रिसिएशन है आपके पास दो लाख रुपए, बोलिए how much will be unabsorbed, how much will be unabsorbed? Nil. Sir आपके प्रॉफिट इतने हैं जिससे कि आप डेप्रिसिएशन पूरा कर सकें। अच्छा, लॉ क्या कहता है अनएब्जॉर्ब्ड के लिए कि हम आपको डेप्रिसिएशन की वजह से लॉस में नहीं जाने देंगे। जीरो आने देंगे या नहीं? जीरो आने देंगे, लॉस में नहीं जाने देंगे। हम आपको लॉस में नहीं जाने देंगे, जीरो आओगे कोई दिक्कत नहीं है, जीरो तक हम आपको ले आएंगे, लेकिन हम आपको नेगेटिव नहीं जाने देंगे। किसकी वजह से? किसकी वजह से? अनएब्जॉर्ब्ड डेप्री सॉरी डेप्रिसिएशन की वजह से हम आपको लॉस में नहीं जाने देंगे। क्लियर है? बताइए। सी नंबर केस, प्रॉफिट है आपके पास पांच लाख, डेप्रिसिएशन है आपके पास छह lakh, how much will be the unabsorbed? एक लाख। डी डी प्रॉफिट है सात लाख, डेप्रिसिएशन है पांच लाख, बताइए। ई माइन ब्रैकेट का मतलब है लॉस, आप ऑलरेडी लॉस में हैं दस लाख के, आप ऑलरेडी लॉस में हैं दस लाख के, पंद्रह पंद्रह लाख का डेप्रिसिएशन है आपके सामने, कितना अनएब्जॉर्ब्ड होगा? पांच वाले रेज योर हैंड्स। अच्छा, पांच वालों ने अपना आंसर चेंज कर लिया, पांच वालों ने आंसर बोला पंद्रह। सुनो, पंद्रह सही आंसर है। सरकार ने बोला था हम आपको डेप्रिसिएशन की वजह से लॉस में नहीं जाने देंगे। इस लाइन को याद रखिएगा, जब जब इस लाइन को याद रखेंगे कंसेप्ट आसान हो जाएगा। हम आपको डेप्रिसिएशन की वजह से लॉस में नहीं जाने देंगे, आपके पास तो ऑलरेडी लॉस है, क्या अब आपका लॉस इस डेप्रिसिएशन डेप्रिसिएशन को समा पाएगा अपने आप में? नहीं समा सकता, क्योंकि वो बेचारा खुद लॉस में बैठा है, वो बेचारा खुद गड्ढे में बैठा है और कह रहा है कि आओ मैं तुम्हें जगह दूंगा। कैसे जगह दे देगा भाई? तो यहां पर क्या होगा, पंद्रह लाख पूरा अनएब्जॉर्ब्ड होगा। दूसरा केस, दूसरा केस, लास्ट केस, पूरा का पूरा सत्रह लाख अनएब्जॉर्ब्ड होगा।
बताइए बात समझ आ गई? जल्दी से बताइएगा, समझ आ गई? बस खत्म हो गया कंसेप्ट। आ जाओ मेरे साथ आप। ट्रीटमेंट ऑफ अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन, तो ट्रीटमेंट क्या होगा इसका, इसको समझने से पहले यह समझना पड़ेगा what is the unabsorbed depreciation, meaning of unabsorbed depreciation and its treatment. So assessee carrying business and profession are allowed to debit the depreciation expenses while calculating their income under the head PGBP. तो अगर कोई पर्सन बिजनेस प्रोफेशन करता है तो हम उसको डेप्रिसिएशन का खर्चा डेबिट करने देते हैं पी एंड एल में, पी एंड एल अकाउंट में, PGBP के हेड में। हाउएवर, लेकिन such depreciation shall be allowed only to the extent of income available under the head PGBP. ये जो डेप्रिसिएशन आपको हम अलाउ करते हैं, ये हम केवल उतने तक अलाउ करते हैं जितना आपके पास इनकम अवेलेबल होता है PGBP में। तो जितना आपके पास इनकम अवेलेबल होगा हम उतना ही डेप्रिसिएशन आपको डालने देंगे, क्योंकि हमारा हिसाब है, हमारा रूल है कि हम आपको डेप्रिसिएशन की वजह से लॉस नहीं होने देंगे। हम आपको डेप्रिसिएशन की वजह से लॉस नहीं होने देंगे। किसी और वजह से होगा तो फिर कोई बात नहीं, होने दो, बस डेप्रिसिएशन की वजह से आपको लॉस ना हो, इस बात का हम ध्यान रखेंगे। और अगर हो रहा होगा तो हम आपको डेप्रिसिएशन उतना ही डालने देंगे जितना हमारे पास प्रॉफिट होगा। बाकी बचे हुए का क्या करोगे? The balance, the balance amount of depreciation shall be called as unabsorbed depreciation. ऐसा डेप्रिसिएशन जो बेचारा एब्जॉर्ब नहीं हो पाया, जो बेचारा एब्जॉर्ब नहीं हो पाया। अदर वर्ड्स में पढ़िएगा इसी लाइन को, where in any previous year the profit and gain chargeable are not sufficient to give full effect to the depreciation allowances, the unabsorbed depreciation shall be added to the depreciation allowances for the following previous year and shall be deemed to be the part of their allowances. ये जो एक लाख रुपए आपके बच गए हैं, क्या करोगे इसका? क्या करोगे इसका? अगले साल भेज देना। अगले साल तो इनकम होगी, जब वहां अगले साल आपको इनकम होगी तो उस इनकम में से इस एक लाख रुपए को खत्म कर लेना। सर अगर अगले साल भी इनकम ना हुई तो कोई बात नहीं, और अगला साल आएगा वहां भेज देना, वहां इनकम होगी वहां पर एडजस्ट कर लेना। सर अगर उससे अगले साल भी इनकम नहीं हुई तो कोई बात नहीं, उसके अगला साल तो आएगा, वहां भेज देना। अरे कभी तो इनकम होगी आपको, या हमेशा ही लॉस करते रहोगे? जब इनकम होगी उस वाले प्रीवियस ईयर में इस अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन को एडजस्ट करवा लेना। सर कितने साल तक चलता रहेगा ये? कितने साल तक चलता रहेगा? जिंदगी भर चलता रहेगा। जब तक आपका बिजनेस चलेगा तब तक ये अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन चलेगा। कोई लिमिट नहीं है सर, दो साल, पांच साल, पंद्रह साल, पचास साल, नहीं। जब तक बिजनेस की सांसें चलेंगी तब तक अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन उसके साथ चलता रहेगा। अगर खत्म हो गया तो अच्छी बात है, नहीं खत्म हुआ तो ये उसका पीछा करता रहेगा, करता रहेगा, करता रहेगा, कितने भी साल तक। यस, कोई लिमिट नहीं होगी इसकी। देखिएगा, Unabsorbed depreciation of a particular year is allowed to be set off in the same year against the income under any other head except the casual income and salary income. इस लाइन को एक बार फिर से देखिएगा, ये लाइन कहती है कि अगर आपके पास अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन है, उसी साल अगर आपको कहीं दूसरी जगह पर इनकम है, मान लीजिए मान लीजिए आपको कैपिटल गेन की इनकम है, मान लीजिए आपको हाउस प्रॉपर्टी की इनकम है, मान लीजिए आपको अदर सोर्सेस की इनकम है, तो उन इनकम के अगेंस्ट हम आपका अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन सेट ऑफ कर देंगे। उन इनकम के अगेंस्ट हम आपका अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन सेट ऑफ कर देंगे। बस दो इनकम ऐसी हैं जिससे हम सेट ऑफ नहीं करेंगे। पहली इनकम सैलरी और दूसरी income casual income. Casual income कौन सी होती है? Winning from lottery, crossword puzzle, horse races, unexplained money वगैरह वगैरह वगैरह। तो अगर आपको कैजुअल इनकम है और सैलरी इनकम है, इनको छोड़कर बाकी कोई भी इनकम होगी आपको उसी साल में, उसी साल में, तो आपका अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन हम सेट ऑफ कर देंगे उस इनकम से।
उसी ईयर में, यस, उसी ईयर में अगर इनकम है तो, उसी ईयर में इनकम है तो, अगले में नहीं, उसी में है तो, जिस साल आपको अनएब्जॉर्ब्ड हुआ है अगर उसी साल में इनकम है तो ही सेट ऑफ करेंगे। जिस ईयर में अनएब्जॉर्ब्ड है अगर उसी साल में आपको इनकम है तो ही सेट ऑफ करेंगे। अगले की मैंने बात नहीं करी आपकी अभी, अगले पर तो मैं पहुंचूंगा, अगले पर तो मैं पहुंचूंगा। क्लियर है? The unabsorbed depreciation can be carry forward. Unabsorbed depreciation can be carry forward. कितने साल तक कैरी फॉरवर्ड हो सकता है? कितने साल तक कैरी फॉरवर्ड बताया था मैंने आपको? आठ साल, पंद्रह साल, या n number of year, infinite. So it will be indefinite number of previous year. तो इसे आप कैरी फॉरवर्ड करते रहिए जब तक सांसें चलेंगी। किसकी? असेसी की या बिजनेस की? जब तक सांसें चलेंगी असेसी की या बिजनेस की? बिजनेस की, तब तक ये साथ में चलेगा। एक छोटी सी बात पूछूं, मैं रेडीमेड का बिजनेस करता था, रेडीमेड गारमेंट्स का बिजनेस करता था, मुझे अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रीसिएशन हुआ पचास लाख रुपए का। मैंने पंद्रह साल तक बिजनेस किया रेडीमेड गारमेंट्स का, फिर वो लाइन मुझे सूट नहीं करी और मैंने लाइन चेंज कर दी। अब मैं आ गया हूं ट्रेडिंग ऑफ, ट्रेडिंग ऑफ शुगर्स, मैं अब चीनी बेचता हूं। क्या ये अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन चीनी के पीछे पड़ जाएगा या चीनी का पीछा छोड़ देगा? मैं पहले रेडीमेड गारमेंट्स का बिजनेस करता था जिससे मुझे पचास लाख रुपए का अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन हो गया। पंद्रह साल बाद मैंने अपना लाइन ऑफ बिजनेस बदला, now I am dealing in the sugars, मैं चीनी बेचने का काम करता हूं अब। क्या ये पचास लाख रुपए का अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन चीनी पर भी चिपक जाएगा या चीनी का पीछा छोड़ देगा? जल्दी से बोलिए। यस नो, ऐसे मुझे समझ नहीं आया। एक ने बोला यस, एक ने बोला नहीं। छोड़ देगा? नहीं छोड़ेगा, नहीं छोड़ेगा ये साथ। क्या ये अनअब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन अपने जेब में पर्ची रख के घूम रहा है, गारमेंट्स के बिजनेस का हूं मैं, गारमेंट्स के बिजनेस का हूं मैं, या बस ये ये कह रहा है कि मैं बिजनेस का हूं? ये तो बस ये कह रहा है बिजनेस का हूं मैं, मैं किसी भी बिजनेस का हूं, लेकिन मैं बिजनेस का अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन हूं, चाहे चीनी बेचो, चाहे चावल बेचो, चाहे कपड़ा बेचो, मैं तो अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन हूं, मैं एडजस्ट होकर ही मानूंगा।
सो पढ़िएगा, set off will be allowed even if the same business to which it relates is no longer in existence in the year in which set off take place. तो अगर आपने अपना बिजनेस बदल दिया है तो जिस बिजनेस से ये निकला था अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन, अगर वो बिजनेस आप नहीं करते हैं, कोई दूसरा ही बिजनेस करते हैं, तो भी आप सेट ऑफ करवा सकते हैं, तो भी आप सेट ऑफ करवा सकते हैं। बताइए कोई डाउट है यहां तक किसी को? हाँ, अगर न्यू बिजनेस ओपन नहीं किया तो क्या होगा? बिजनेस ही बंद कर दिया तो मैंने बोला ना बिजनेस की सांसें बंद, अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन बंद। बिजनेस ने सांस लेना बंद कर दिया ना तो अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन छोड़ जाएगा, उड़ जाएगा। बिजनेस चलेगा, अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन चलेगा, बिजनेस बंद, अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन बंद। नया बिजनेस खोल लिया तुरंत, नए के साथ चिपक जाएगा। इतनी बात समझ आ गई आपको पक्का? फिर से सुनिएगा, एक प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट मैं आपके लिए फिर बना रहा हूं। बताइए मेरे प्रॉफिट बिफोर डेप्रिसिएशन कितने हैं? Profit before depreciation.
तीन लाख। आपके पास करंट ईयर का डेप्रिसिएशन है दो लाख और आपके पास unabsorbed depreciation from last year, पिछले साल से चल के आए हैं, वो है पांच लाख। आपके पास point number A current year का डेप्रिसिएशन है दो लाख रुपए, जो कि आप यहां देख ही पा, पा रहे हो, ये रहे दो लाख रुपए। और आपके पास अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन है पांच लाख रुपए, पिछले साल से चल के आया है। आपके पास करंट ईयर में तीन लाख रुपए का प्रॉफिट बिफोर टैक्स है। आपके पास करंट ईयर में तीन लाख रुपए का प्रॉफिट बिफोर टैक्स है। आप पहले क्या एडजस्ट करोगे, पहले क्या सेट करोगे? पहले तीन लाख रुपए में से दो लाख रुपए को इज्जत दोगे, या पहले बोलोगे कि यार तुम पुराने हो, तुम बड़े बुजुर्ग हो, ओल्ड इज गोल्ड, तो मैं पहले तुम्हें इज्जत दूंगा, पहले मैं तुम्हें खत्म करूंगा? पहले क्या एडजस्ट करेंगे आप? एक आंसर मेरे पास आ चुका है, बाकी लोगों के आंसर के इंतजार में, प्रतीक्षा की घड़ी में पलके बिछाए बैठा हूं, आंसर देंगे और मैं कॉन्सेप्ट सिखाऊंगा। दूसरा आंसर आ गया है, करंट ईयर का एडजस्ट करेंगे, ऐसा आप लोग कहते हैं। ऐसा क्यों कहते हैं आप? बुक में से देख के कहते हैं या आपका दिल कह रहा है ऐसा कहने को कि सर करंट ईयर वाले को इज्जत मिलेगी, बड़े बुजुर्ग को इज्जत नहीं दोगे? ये बड़ा बुजुर्ग है, पुराना सीनियर सिटीजन, सीनियर सिटीजन, ये इज्जत के काबिल नहीं है क्या? चंचल कह रहे हैं क्योंकि सर फिर उसको भी तो आगे लेके जाना पड़ेगा, यही तो मुसीबत है सीनियर सिटीजन की, यही तो मुसीबत है। हमसे एक एक सीनियर सिटीजन नहीं संभल रहा, हम दूसरा सीनियर सिटीजन और बना लें। तो जब हमसे एक ही सीनियर सिटीजन नहीं संभल पा रहा, हम दूसरा और बना लें अपनी जान को, फायदा क्या है? तो एक काम करो, जो पहले घर के लोग हैं उन्हें निपटा दो, पड़ोसियों को बाद में आगे लेके चलेंगे, ठीक है? तो सेम ही होगा, यस। पहले इसमें से माइनस होगा, पहले इसमें से माइनस होगा करंट ईयर डेप्रिसिएशन। अगर आपके पास प्रॉफिट बच गए तो आप इज्जत दो किसको? अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन को।
चंचल कह रहे हैं सर इससे आसान ये रहेगा कि एक ही अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन बचेगा। यस, आसानी रहेगी, एक ही बचेगा। आइए आपकी आसानी को थोड़ा सा मुश्किल में कन्वर्ट करता हूं मैं, इस आसानी को मुश्किल में कन्वर्ट करते हैं। Now, now my current year depreciation is 4 lakh rupees and I am not in a situation of profit. I am not in a situation of profit, rather I am in the situation of loss. अब बताइए, अब बताइए जरा क्या करेंगे आप? आप 1 लाख रुपए के लॉस में हैं, आपके पास करंट ईयर का डेप्रीसिएशन है 4 लाख रुपए और पुराना सीनियर सिटीजन आपके पास खड़ा हो गया है, आकर कह रहा है भैया मेरे को भी जगह दे दो, 5 लाख रुपए का मैं भी हूं, 5 लाख रुपए का मैं भी हूं। अब क्या होगा? एक मिनट रुकिए, एग्जाम्पल गलत बना हुआ है, रुकिएगा। Profit before depreciation, profit before depreciation कितना है आपका? प्रॉफिट बिफोर डेप्रिसिएशन कितना है आपका? 3 लाख। लॉस नहीं है, प्रॉफिट है। बताइए करंट ईयर का आप कितना माइनस कर पाएंगे? आप करंट ईयर का कितना माइनस कर पाएंगे? 3 लाख रुपए। और अनएब्जॉर्ब्ड कितना हो जाएगा? नया अनएब्जॉर्ब्ड कितना हो जाएगा? नया अनएब्जॉर्ब्ड, नया अनअब्जॉर्ब्ड, अरे नया, नया 6 नहीं हो जाएगा? एक पुराना इसका वाला और एक 5 ये वाला, तो नया आपका 6 लाख हो जाएगा। हाँ टोटल, टोटल पूछ रहा था मैं। अब ये हो गया नया अनएब्जॉर्ब्ड टोटल 6 लाख रुपए। मतलब सीनियर सिटीजन अब और सीनियर हो गया, अब सीनियर सिटीजन की उम्र और बढ़ गई, अब ये बोझा 6 लाख रुपए का हो गया है। अगले साल के प्रॉफिट फिर होंगे, अगर मान लो किस्मत अच्छी हुई, प्रॉफिट हो गया तो ये बेचारा यूज हो जाएगा। अगर किस्मत खराब हुई, प्रॉफिट नहीं हुए, तो ये बेचारा पड़ा रहेगा, पड़ा रहेगा, पड़ा रहेगा। और ये ऐसा सीनियर सिटीजन है जिसकी कोई एक्सपायरी भी नहीं आएगी। ठीक है, तो आपने यहां पर क्या सीखने की कोशिश करी? दो बातें सीखी सर हमने। अगर हमारे पास कभी चॉइस आएगी कि पहले क्या एडजस्ट करें, करंट ईयर का डेप्रिसिएशन या अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन, तो सर मैं उसको प्रेफरेंस दूंगा कि मैं करंट ईयर को पहले एडजस्ट कर दूं और मैं अनएब्जॉर्ब्ड को बाद में एडजस्ट करूं। बिल्कुल ठीक है ना? जो करंट ईयर का डेप्रिसिएशन एडजस्ट नहीं हो पाया है वो क्या बन जाएगा? जो करंट ईयर का डेप्रिसिएशन एडजस्ट नहीं हो पाया है वो अपने आप में क्या बन जाएगा? वो अनएब्जॉर्ब्ड बन जाएगा। और जब वो अनएब्जॉर्ब्ड बन जाएगा तो पुराना अनएब्जॉर्ब्ड और नया अनएब्जॉर्ब्ड मिलाकर सब एक अनएब्जॉर्ब्ड बन जाएंगे, दो अनएब्जॉर्ब्ड नहीं रहेंगे। कहीं आप सोचे दो अनएब्जॉर्ब्ड अलग से चलेंगे, नहीं, एक ही चलेगा, दोनों आपस में मिल जाएंगे। वो कहेंगे तुम भी मेरे जैसे, मैं भी तुम्हारे जैसा, आओ दोनों एक साथ चलते हैं आगे। ठीक है, थोड़ा सा सिचुएशन को और बढ़ाते हैं। आपने प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाया, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में आपने बाय सेल लिखी दस लाख रुपए, यहां पर आपने खर्चे लिखे बारह लाख रुपए। डेप्रिसिएशन नहीं है इस बार, डेप्रिसिएशन नहीं है इस बार, आपको लॉस है दो लाख रुपए का। बताइए करंट ईयर लॉस कितना है आपको? दो लाख। ये दो लाख रुपए क्या होंगे? ये दो लाख रुपए क्या होंगे? अब इस बार आपको कहीं प्रॉफिट नहीं है, हर जगह नुकसान ही नुकसान है, आपने हर जगह हाथ डाला, नुकसान ही कमाया। तो ये दो लाख रुपए का क्या करूं मैं फिर? इस दो लाख रुपए को सर कैरी फॉरवर्ड कर दो, इसको कैरी फॉरवर्ड कर दो टू नेक्स्ट ईयर। किस उम्मीद से, किस उम्मीद से बताइए, किस उम्मीद से कैरी फॉरवर्ड कर दूं? इस उम्मीद से कि अगले साल प्रॉफिट होंगे, वहां एडजस्ट कर लेना। अगले साल आपको प्रॉफिट होंगे, वहां पर एडजस्ट कर लेना। मैंने इसे कैरी फॉरवर्ड कर दिया, अगला साल आ गया, नेक्स्ट ईयर आ गया।
नेक्स्ट ईयर में मेरे पास ब्रॉट फॉरवर्ड लॉसेस हैं दो लाख रुपए के, और, और इसने तो मेरा पीछा छोड़ा ही नहीं था, छह लाख रुपए ने, ये भी आ गया उठ के, कहता है मैं भी तो हूं, मुझे कहां छोड़ के जा रहे हो, ये लो मैं आ गया पीछे पीछे। इतना ही नहीं, इसके साथ एक चीज और आ गई, करंट ईयर डेप्रीसिएशन। चलो करंट ईयर को यहां नहीं लाता हूं, करंट ईयर को पी एंड एल में ही लाऊंगा। मैंने यहां लिखी सेल्स टेन लाख, यहां लिखे खर्चे सिक्स लाख, यहां पर मैंने लिखा नेट प्रॉफिट चार लाख। ये प्रॉफिट बिफोर डेप्रिसिएशन है या आफ्टर डेप्रिसिएशन है? ये जो चार लाख का प्रॉफिट है, इज दिस बिफोर डेप्रिसिएशन और आफ्टर डेप्रिसिएशन? बिफोर डेप्रिसिएशन। तो मैं यहां पर लिखूंगा प्रॉफिट बिफोर डेप्रिसिएशन कितना? चार लाख। अब मेरे सामने तीन लोग खड़े हैं, करंट ईयर का डेप्रिसिएशन है एक लाख रुपए का, तीन लोग मेरे सामने खड़े हैं लाइन से, बताइए मैं किसे पहले इज्जत दूं, मैं किसे पहले इज्जत दूं? मेरे पास चार लाख रुपए का प्रॉफिट है, मैं सबसे पहले किसे बुलाऊं? आओ तुम्हें एडजस्ट करें, आओ तुम्हें एडजस्ट करें। तीन आइटमें आपके सामने हैं, ए बी सी। पहली आइटम है पिछले साल का दो लाख का लॉस, दूसरी आइटम है पिछले साल से चल रहे छह लाख रुपए के अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रीसिएशन, और तीसरा है आपके सामने करंट ईयर का डेप्रीसिएशन। पहले किसे इज्जत देंगे, पहले कौन है जिसे इज्जत मिलेगी? बुक में से देख के बता रहे हो या मन कर रहा है आपका ऐसा कि पहले सर करंट ईयर के डेप्रीसिएशन को इज्जत मिले? बिल्कुल सही जवाब है, करंट ईयर के डेप्रीसिएशन को पहले इज्जत देंगे। ऑर्डर ऑफ सेट ऑफ देखिएगा, करंट ईयर डेप्रीसिएशन पहले इज्जत पाएगा।
अच्छा, कंफ्यूजन बाकी दोनों में है, वो भी मैं दूर कर दूंगा आपकी कंफ्यूजन, चिंता क्यों कर रहे हो? आपने क्या निपटा दिया पहले, ये गया कहानी से। कंफ्यूजन किसमें है? इन दोनों में है सर, कंफ्यूजन तो इन दोनों में है। इसका मसला सॉल्व करो, ये बड़ा परेशान कर रहा है। एक लॉजिक सुनो, उसके बाद आपको जिंदगी भर ना याद रहे बात तो मेरा मेरा नाम तो खैर नहीं बदलोगे। अब सुनो बात को ध्यान से, भावनाओं में मत बहना। अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन कितने सालों तक कैरी फॉरवर्ड होगा बोलो? अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन कितने सालों तक कैरी फॉरवर्ड होगा बोलो जल्दी से फटाफट। अनगिनत सालों तक, जिंदगी भर चलता रहेगा सर ये। Brought forward losses, brought forward losses कितने सालों तक कैरी फॉरवर्ड हो सकते हैं? ब्रॉट फॉरवर्ड लॉसेस कितने सालों तक कैरी फॉरवर्ड हो सकते हैं? आठ साल तक। आठ, लिख लो, लिख लो। ये बेचारे, ये बेचारे ब्रॉट फॉरवर्ड लॉसेस आठ साल तक कैरी फॉरवर्ड होंगे, और जब आठ साल खत्म हो जाएंगे ये बेचारे अपना दम तोड़ के वहीं मर जाएंगे। अगर आठ साल तक इन्हें प्रॉफिट नहीं मिला, अगर आठ साल तक इन्हें सांसें नहीं मिली, तो ये बेचारे वहीं अपना दम तोड़ देंगे और खत्म हो जाएंगे। लेकिन ये बेचारे तो लंबी रेस के घोड़े हैं, ये तो दौड़ते रहेंगे, दौड़ते रहेंगे, दौड़ते रहेंगे। ये तो ऑक्सीजन का सिलेंडर अपने साथ लेके चल रहे हैं, ये हमेशा दौड़ते रहेंगे। तो बताइए, आप असस्सी हैं, आप पहले क्या खत्म करना चाहेंगे? जो बेचारे जो बेचारे आठ साल में दम तोड़ देंगे आप पहले उन्हें यूज करेंगे, या जो ऑक्सीजन का सिलेंडर लेके घूम रहे हैं आप उन्हें पहले यूज करेंगे? पहले आप लॉसेस सेट ऑफ करेंगे, क्योंकि वो बेचारों क्योंकि उन बेचारों की जिंदगी पूरी होने को आ गई, आठ साल पूरे हो जाएंगे, वो बेचारे खत्म हो जाएंगे, तो पहले उन्हें एडजस्ट करो। और जब बच जाए बच जाए तो फिर किसे एडजस्ट कर लो? अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन को एडजस्ट कर लो। तो दूसरे नंबर पर माइनस होगा ब्रॉट फॉरवर्ड लॉसेस, तीसरे पर होगा अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन। लेकिन मेरे सिनेरियो में बताओ, जो मैंने एग्जांपल सामने रखा है आपके, आप चार लाख में से करंट ईयर निकाल लोगे कितना? एक लाख। आप ब्रॉड फॉरवर्ड कितना निकाल लोगे? दो लाख। लेकिन अनएब्जॉर्ब्ड कितना निकाल पाओगे? अनएब्जॉर्ब्ड कितना निकाल पाओगे? एक लाख। लेकिन फिर सिचुएशन क्या आ जाएगी? ये खत्म, ये भी खत्म, और ये कितना बच जाएगा? पांच लाख। समझ आ गई ये बात आपको? एक और एग्जांपल देखिएगा। आपने प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाया, यहां पर आपने लिखी by sales ten lakh, to expense पंद्रह लाख, टू डेप्रिसिएशन टू लाख। यहां पर आपके पास आ गए loss seven lakh. Additional information आपके सामने है। Brought forward losses, brought forward losses हैं आपके पास नाइन लाख रुपीस के। अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रीसिएशन है आठ लाख रुपए के। बताइए profit before depreciation, profit before depreciation कितना है आपका? कैसी बातें कर दी आपने। प्रॉफिट बिफोर डेप्रीसिएशन सर पांच लाख का लॉस है, पांच लाख का लॉस है, लॉस पांच लाख का लॉस है। क्या मैं इसमें से करंट ईयर डेप्रीसिएशन माइनस करूं? नहीं। चलो, क्या मैं इसमें से ब्रॉट फॉरवर्ड लॉस माइनस करूं? सर आपके अपने पास प्रॉफिट ही नहीं है और आप कह रहे हो आओ एडजस्टमेंट करवा लो। आपके पास खुद तो प्रॉफिट है नहीं अपने लिए और आप पुराने प्रॉफिट, पुराने लॉसेस को एडजस्ट करवाने की बातें कर रहे हो। क्या अनएब्जॉर्ब्ड माइनस करूं?
नहीं, नहीं। तो अब मुझे बताओ फाइनली फिर क्या पोजीशन निकलेगी? अब आगे कैरी फॉरवर्ड क्या क्या होगा? अब आगे जो कैरी फॉरवर्ड होगा वो क्या क्या होगा, जल्दी से बोलिए। डेप्रीसिएशन कितना कैरी फॉरवर्ड होगा? डेप्रीसिएशन कितना कैरी फॉरवर्ड होगा? गलत, गलत, दस लाख रुपए होगा। सर क्या इस दस लाख रुपए का ब्रेकअप बनाना पड़ेगा कि हम कितना कौन से साल से लाए हैं और कितना कौन से साल से लाए हैं? बताइए, क्या आपको इस दस लाख रुपए का ब्रेकअप बनाना है कि कितना कौन से साल से आया है और कहां कहां से आया है? नहीं सर, लिखिए नो ब्रेकअप रिक्वायर्ड। दस लाख रुपए कैरी फॉरवर्ड होगा। आपके नॉलेज के लिए बता देता हूं, बस केवल नॉलेज के लिए यहां लिखिएगा ताकि आपको बाद में फ्यूचर में रेफरेंस याद रहे। आठ पुराना है प्लस दो नया है। बताइए और क्या कैरी फॉरवर्ड होगा? और क्या कैरी फॉरवर्ड होगा? और क्या कैरी फॉरवर्ड होगा? जल्दी से बोलिए। क्या लॉसेस कैरी फॉरवर्ड होंगे? क्या लॉसेस कैरी फॉरवर्ड होंगे? यस। कितने, कितने लॉस कैरी फॉरवर्ड होंगे? सर एक तो मुझे ये नौ लाख रुपए दिख रहे हैं पुराने, और एक मुझे ये पांच लाख रुपए दिख रहे हैं करंट ईयर के। तो यहां पर दो लॉस कैरी फॉरवर्ड होंगे, एक नौ लाख रुपए का और एक पांच लाख रुपए का। मैं आपसे एक सवाल पूछूंगा, क्या मैं इन दोनों को जोड़कर चौदह लाख रुपए कैरी फॉरवर्ड दिखा दूं या यहां पर मुझे अलग-अलग ब्रेकअप बनाना पड़ेगा? क्या मैं दोनों सात क्यों होंगे? नहीं प्रीथल, पांच होंगे, सात क्यों होंगे? ये सात लाख का लॉस तो दो लाख की डेप्रिसिएशन की वजह से है, ये सात लाख का लॉस तो दो लाख के डेप्रिसिएशन की वजह से है। और मैंने आपको क्या समझाया, दो लाख रुपए जो आपको लॉस क्रिएट करवा रहा है वो अनएब्जॉर्ब्ड कहलाएगा, वो आपका लॉस नहीं, अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन कहलाएगा। क्लियर? तो यहां पर प-, नौ और सात नहीं, नौ और पांच कैरी फॉरवर्ड होगा। और मैंने आपसे ये पूछा था, वापस आ रहा हूं क्वेश्चन पे, क्या मुझे इसका ब्रेकअप बनाना पड़ेगा या मैं इसे भी कंसोल करके आगे कैरी फॉरवर्ड कर दूं? सर इसका ब्रेकअप आपको बनाना पड़ेगा। क्यों बनाना पड़ेगा? क्या मजबूरी है ब्रेकअप बनाने की? क्या मजबूरी है? क्योंकि सर, क्योंकि सर इसको जब आप कैरी फॉरवर्ड करोगे तो यहां पर आठ साल की लिमिट लग जाएगी।
और अगर आपने दोनों को कंबाइंड कर दिया, आपने दोनों को कंबाइंड करके चौदह लाख रुपए बना दिया, तो ये कैसे पता लगाओगे, ये कैसे पता लगाओगे कि कौन से वाले के आठ साल खत्म होने वाले हैं, कौन से वाले के आठ खत्म हो गए? तो इसलिए आपको यहां पर ब्रेकअप बनाना पड़ेगा, यहां पर लिखना पड़ेगा नौ लाख असेसमेंट ईयर कहां से चले थे, पांच लाख ये कौन से असेसमेंट ईयर से चले थे, ये बनाना पड़ेगा आपको, क्योंकि आठ साल की जो कंडीशन है वो कभी भी खत्म हो जाएगी आठ साल पूरे होने पर। तो वहां आपको पता होना चाहिए कि इस साल, इस साल मेरे कितने ऐसे पुराने लॉसेज हैं जो खत्म हो जाएंगे, जिनकी आठ साल की वैलिडिटी पूरी हो जाएगी। तो उन लॉसेस को आपको फिर अपनी, अपनी income tax के रिकॉर्ड्स में से हटाना पड़ेगा। मतलब आप समझ सकते हैं कि अगर आपके आठ साल पूरे होने आ गए हैं और आप अभी तक प्रॉफिट नहीं कमा पाए, तो आठ साल पुराना वाला लॉस अब और आगे चल नहीं पाएगा, उसे आपको इग्नोर करना पड़ेगा, छोड़ना पड़ेगा। इसलिए आपको इसका ब्रेकअप चाहिए। तो यहां लिखिएगा इस बात को, ब्रेकअप इज रिक्वायर्ड। कहीं नोट में लिख लीजिएगा इसको, यहां लिख लीजिएगा, bifurcation of the brought forward losses and carry forward losses is required as the time limit of 8 year is applicable on each losses of respective year. तो ऑर्डर ऑफ सेट ऑफ क्या निकाला आपने फाइनली मेरे को बता दो। सबसे पहले करंट ईयर के डेप्रिसिएशन निकाल लोगे, फिर पुराने लॉसेस निकालोगे क्योंकि इनकी टाइम लिमिट खत्म होने वाली है, ये बेचारे मर जाएंगे अगर आठ साल तक इनका कुछ नहीं किया तो, और बच गया उसको अनएब्जॉर्ब डेप्रिसिएशन से निकालो। आखिरी में क्यों रखा इसे? क्योंकि ये तो बेचारे जिंदा दिल हैं, हमेशा जिंदा रहेंगे, जब तक बिजनेस है तब तक ये चलेंगे, तो इसलिए इन्हें आखिरी में रखेंगे। जो कुछ बच जाएगा खाना पीना वो इन्हें खाने को दे देंगे। बताइए बात आपको क्लियर है?
बताइए इस बात को अगर रटने पे बात की जाए कि अगर इसे रटना हो तो कितनी देर में रटा जा सकता है इसे? हार्डली दस मिनट। पहले पांच मिनट में ये रट लो, पहले पांच मिनट में ये रट लो कि प्रॉफिट के मतलब जितना डेप्रीसिएशन होगा प्रॉफिट से ऊपर वो सब अनएब्जॉर्ब्ड है। और अगले पांच मिनट में ये रट लो कि पहले करंट ईयर का डेप्रीसिएशन होगा, फिर ब्रॉड फॉरवर्ड लॉस होंगे और फिर अनएब्जॉर्ब्ड होगा। लेकिन प्लीज रटने की कोशिश ना करें, रटी हुई चीजें बहुत लंबे समय तक आपका साथ नहीं देंगी। समझी हुई चीज जिंदगी भर याद रहेगी। मेरे पास अगला सेक्शन है, लेकिन उस सेक्शन को मुझे टाइम लगेगा कंप्लीट करने में। इसको हम उठाएंगे नेक्स्ट क्लास में। आइए करते हैं सेक्शन को। मैंने आपको डेप्रीसिएशन के बारे में कुछ बताया था कि डेप्रीसिएशन के दो मेथड होंगे, एक डब्ल्यूडीवी, एक एसएलएम। Income tax में हम डब्ल्यूडीवी मेथड को इज्जत देते हैं, लेकिन एक जगह ऐसी आती है जहां पर हम एसएलएम मेथड भी दे सकते हैं। और मैंने आपको कौन सी जगह पर यह बात बताई थी कि हम एसएलएम मेथड दे सकते हैं? In case of power generating unit company. तो अगर आपका काम पावर बिजली बनाने का है, पावर डिस्ट्रीब्यूट करने का है, पावर सप्लाई का है, तो उस केस में हम आपको चॉइस देंगे, ऑप्शन देंगे कि आप डब्ल्यूडीवी लेना चाहते हैं डब्ल्यूडीवी ले लीजिए, आप एसएलएम लेना चाहते हैं एसएलएम ले लीजिए। देखिए Assessee engaged in the business of generation और generation and distribution of power. तो अगर कोई असेसी बिजली बनाने का काम करता है या बनाकर उसको डिस्ट्रीब्यूट करने का काम करता है, shall have the option to claim depreciation as per SLM method, as per WDV method, where the assessee has opted for SLM method on each asset, the following point needs to be taken care. तो अगर कोई असेसी कहता है कि मैं एसएलएम मेथड लूंगा, अगर वो कहता है मैं एसएलएम मेथड लूंगा, तो उस केस में उसे इन बातों का ध्यान रखना पड़ेगा। पहली बात, depreciation shall be calculated at half rate if the asset is put to use for less than 180 days in the year of acquisition. तो अगर आपका पुट टू यूज 180 दिन से कम होगा तो आपको डेप्रीसिएशन आधे रेट से लगाना है। बताओ क्या ये बात याद रखने वाली है या अब तक आपको याद हो चुकी है? हो चुकी है। Point number B, additional depreciation shall not allowed. हम आपको एडिशनल डेप्रीसिएशन नहीं देंगे, ठीक है, हम ये बात याद रखेंगे, एडिशनल डेप्रीसिएशन हम पावर वालों को नहीं देंगे, ठीक है, मंजूर है आपकी शर्त। दूसरी, तीसरी शर्त, the rate of depreciation shall be prescribed separately under the income tax act. तो जो आपका रेट होगा वो income tax एक्ट में बताया गया होगा, ठीक है, ये शर्त भी हमें आपकी मंजूर है। तो रेट income tax वाले बताएंगे, एसएलएम मेथड आपकी मर्जी है, हाफ डेप्रीसिएशन मिलेगा अगर आपका पुट टू यूज 180 दिन से कम है, और तीसरी कंडीशन, आपको एडिशनल डेप्रीसिएशन नहीं देंगे, ठीक है। कोई दिक्कत यहां तक? बोलो, कोई दिक्कत है यहां तक? जल्दी बोलो, यहां तक कोई दिक्कत है? नहीं। अब मेरी बात ध्यान से सुनिए।
जब हम डब्ल्यू डी वी मेथड लेते थे, जब हम डब्ल्यू डी वी मेथड लेते थे तो हम ओपनिंग वैल्यू लेते थे, हम उसमें एडिशन जोड़ते थे, हम उसमें डिलीशन माइनस करते थे। ओपनिंग वैल्यू 10 थी, एडिशन 2 था और डिलीशन अगर मैं 15 का करता था तो ये मेरी वैल्यू नेगेटिव 3 जाती थी, नेगेटिव जाती थी। लेकिन मैं इसे नेगेटिव जाने नहीं देता था। मैं इसको क्या कहता था, मैं इसे क्या नाम देता था उस केस में, इस 3 लाख रुपए को मैं क्या कहता था, याद करिए, शॉर्ट टर्म कैपिटल लॉस या गेन, लॉस या गेन, गेन। अच्छा, यहां पर ब्लॉक था या सिंगल असेट थी, ब्लॉक था या सिंगल एसेट थी, ब्लॉक था या सिंगल एसेट थी, ब्लॉक। अगर मैं एसएलएम मेथड लूंगा, अगर मैं एसएलएम मेथड लूंगा तो वहां पर मैं ब्लॉक बनाऊंगा या इंडिविजुअल असेट्स पर डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करूंगा, जवाब दीजिए। नहीं आंचल, नहीं, आप कह रहे हैं सर गेन बोलेंगे इवन इन लॉस, कैसी बातें कर दी आपने। 10 रुपए की एसेट, 10 रुपए ओपनिंग था, 2 रुपए एडिशन किया आपने, आपने 12 रुपए का माल 9 रुपए में बेच दिया और इस बार आपका पूरा का पूरा ब्लॉक बिका है, सारी एसेट चली गई, तो वहां पर मुझे तीन रुपए, तीन लाख का लॉस होता है, शॉर्ट टर्म कैपिटल लॉस। हमेशा गेन थोड़ी होगा, लॉस भी हो सकता है, लॉस भी हो सकता है। इस वाले केस में मेरे पास ब्लॉक है, 10 लाख रुपए की मेरी ओपनिंग है, 2 लाख रुपए का मैंने एडिशन किया, लेकिन मैंने सारी असेट्स नहीं बेची, मैंने ये 12 रुपए की चीज 9 रुपए में बेची, तो 3 का मुझे लॉस नहीं होगा, फिर ये मेरा 3 का ब्लॉक चलता रहेगा, ब्लॉक पड़ा है मेरा, क्योंकि ब्लॉक में एसेट्स है, ब्लॉक में एसेट्स हैं तो ब्लॉक मेरा कंटिन्यू रहेगा 3 से।
समझ गए? देखो यहां चार एसेट्स थी, मैंने बारह रुपए की चार असेट्स में से तीन एसेट्स नौ रुपए में बेच दी, तो आप मुझे ये थोड़ी कहोगे लॉस हो गया। नहीं, मेरे ब्लॉक में एक एसेट है, उस एक एसेट की वैल्यू तीन लाख रुपए है, ब्लॉक चलता रहेगा। हाँ, अगर आप ये कहें कि मैंने चारों एसेट्स बेच दी नौ रुपए में, आप ये कहें कि मैंने चारों असेट्स नौ रुपए में बेच दी, तो आपको तीन लाख रुपए का लॉस है। ये रहा। अच्छा, पंद्रह के केस में तो गेन हो गया ना आपको आंचल, आपने चारों असेट्स बारह का माल पंद्रह में बेचा तो आपको तो गेन हुआ ना, लॉस थोड़ी हुआ फिर आपको। यहां देखो दस की ओपनिंग, दो की एडिशन, बारह का माल पंद्रह में बेच दिया तो तीन नेगेटिव है। अब आप मेरे से ये पूछो सर ब्लॉक में क्या हुआ, ब्लॉक में एसेट बची? मैं कहता हूं चाहे बची या नहीं बची, अगर ब्लॉक नेगेटिव है तो वो आपका गेन है और ब्लॉक खत्म। अगर ब्लॉक नेगेटिव है तो वो आपका गेन है और ब्लॉक खत्म, ब्लॉक की वैल्यू हो गई निल। ये वाला केस देखो ना आप, ये वाला केस देखो, नेगेटिव बैलेंस। मैं आपसे बात कर रहा था यहां पर कि जब आप डब्ल्यूडीवी मेथड लेते हैं तो आप ब्लॉक बनाते हैं, लेकिन जब आप एसएलएम मेथड लेंगे तो क्या आप ब्लॉक बनाएंगे या इंडिविजुअल असेट्स पर डेप्रिसिएशन निकालेंगे? बताइए। वापस आ जाते हैं अपने कॉन्सेप्ट पर। जब आप एसएलएम मेथड से डेप्रिसिएशन लगाएंगे तो क्या आप ब्लॉक बनाएंगे या इंडिविजुअल असेट्स पर डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करेंगे? बुक खोल लीजिए अगर कहीं कंफ्यूजन है और इस लाइन को पढ़िए, आंसर मिल जाएगा जो मैं पूछ रहा हूं। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको आंसर यहीं लिखा हुआ मिलेगा।
Where the assessee has opted SLM method on each assets, each assets. तो इसका मतलब यहां ब्लॉक नहीं बनेगा सर। अब मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, मैंने एसेट वन परचेस करी दो लाख रुपए की, मैंने इस पे डेप्रीसिएशन लगाया बीस हजार रुपए। बताइए मेरी डब्ल्यू डी वी कितनी बची? एक अस्सी। डेप्रीसिएशन ईयर वन, मैंने डेप्रीसिएशन ईयर टू लगाया बीस हजार रुपए, मेरी डब्ल्यू डी वी कितनी बची? एक लाख साठ हजार। मैंने डेप्रीसिएशन लगाया ईयर थ्री का बीस हजार रुपये। सर ये बीस बीस ही क्यों आए जा रहा है बार बार, ये घट क्यों नहीं रहा डेप्रीसिएशन, क्यों नहीं घट रहा ये डेप्रीसिएशन सर? एस एल एम है। मैंने डेप्रीसिएशन लगाया ईयर फोर का बीस हजार, डब्ल्यू डी वी कितनी बची? सर आप तो एस एल एम मेथड कह रहे हो, फिर आप बार बार ये डब्ल्यू डी वी डब्ल्यू डी वी ला रहे हो, ये डब्ल्यू डी वी तो हमें कंफ्यूज कर रही है। मेथड एस एल एम है, वह शब्द आप डब्ल्यू डी वी यूज कर रहे हो। बताओ ये डब्ल्यू डी वी में मेथड वाला डब्ल्यू डी वी ले रहा हूं या वैल्यू वाला डब्ल्यू डी वी उठा रहा हूं? बस मैं वैल्यू वाला डब्ल्यू डी वी उठा रहा हूं, मेथड नहीं है डब्ल्यू डी वी, ठीक है। अब मेरे सवाल का जवाब दीजिएगा, सोच के जवाब देना, बहुत सोच के जवाब देना और सही जवाब देना, तभी आज के पूरे दिन की मेहनत वसूल होगी। मैंने इस असेट को बेच दिया, मैंने इस एसेट को बेच दिया बीस हजार रुपए में, मैंने इस असेट को बेच दिया एक लाख बीस हजार रुपए में, और मैंने इस असेट को बेच दिया एक लाख पचास हजार रुपए में। रुकिएगा रुकिएगा रुकिएगा, अभी नहीं, अभी नहीं। मैंने इस असेट को बेच दिया केस वन एक लाख रुपए में, केस टू एक लाख पचास हजार रुपए में, केस थ्री एक लाख अस्सी हजार रुपए में, केस फोर दो लाख रुपए में, केस फाइव दो लाख पैंतीस हजार रुपए में।
बताइए, ध्यान से सोच के बताएंगे। आज मेरी किताबों में, आज मेरी किताबों में, income tax की किताबों में ये असेट कितने की बची है? आज income tax की किताबों में ये वैल्यू, ये असेट कितने की बची है? प्लीज दस मिनट और मुझे चाहिए आपके full concentration and quick reply के साथ, कॉन्सेप्ट तभी समझ आएगा। एक लाख बीस हजार की बची है। मैंने इस असेट को, मैंने इस असेट को एक लाख रुपए में बेच दिया, मैंने इस एसेट्स को एक लाख रुपए में बेच दिया। बताइए आपको फायदा हुआ या नुकसान हुआ? बताइए आपको फायदा हुआ या नुकसान हुआ? नुकसान हुआ। मैंने इस असेट को एक पचास में बेच दिया, बताइए आपको फायदा हुआ या नुकसान हुआ? प्रॉफिट हुआ। एक अस्सी में बेच दिया, प्रॉफिट हुआ। दो लाख में बेच दिया, प्रॉफिट हुआ। और दो पैंतीस में बेच दिया, प्रॉफिट हुआ। क्लियर? सर इसमें क्या नई बात थी, इतना फोकस कर रहे थे आप इस बात पे, ये तो बच्चा बच्चा भी बता देता। हाँ सुनिएगा, एक लाख बीस हजार की एसेट जब आप एक लाख रुपए की बेचेंगे, बीस हजार का लॉस होगा आपको, बीस हजार का लॉस होगा। बताइए पी एंड एल अकाउंट में कहां डालेंगे? पी एंड एल अकाउंट में डेबिट साइड में डालेंगे या क्रेडिट साइड में डालेंगे? पहला केस, एक लाख रुपए की बेची है, एक लाख बीस हजार की चीज आपने एक लाख में बेची है, बताइए प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में डेबिट में डालोगे या क्रेडिट में डालोगे? डेबिट में। किस नाम से डालोगे? किस नाम से डालोगे? किस नाम से डालेंगे बताइए? Loss on sale of assets, loss on sale of assets नहीं, आज मैं इसका एक नाम दूंगा, इसका मैं एक नाम दूंगा आपको, आज के बाद उसे नाम से डालेंगे। केस वन, जो आपको लॉस हुआ है बीस हजार रुपए का, that will be called as terminal depreciation. बड़ा अजीब सा नाम लगेगा आपको, लेकिन कर कुछ नहीं सकते, एक नाम है। पावर जनरेशन के केस में, पावर जनरेशन कंपनीज के केस में जब एसएलएम मेथड अप्लाई होता है और वहां उन्हें लॉस होता है, वहां उन्हें लॉस होता है, तो उस लॉस को वो लॉस नहीं कहते, वो कहते हैं it is my terminal depreciation, it is my terminal depreciation. बताइए कहां चला जाएगा? लिखिए debited to, debited to P and L account. कितना? बीस हजार रुपए। क्लियर है? बताइए कोई दिक्कत? केस नंबर टू क्या हुआ था आपको? केस नंबर टू में क्या हुआ था आपको? प्रॉफिट कितना? प्रॉफिट कितना? बोलते रहिए। तीस हजार रुपए, profit of rupees thirty thousand. P and L में डालोगे डेबिट में या क्रेडिट में? पी एंड एल में डालोगे डेबिट में या क्रेडिट में? क्रेडिट में। किस नाम से? Profit on sale of plant, profit on sale of asset नहीं, इसका भी एक नया नाम आएगा। लिखिए, इसे हम कहते हैं बैलेंसिंग चार्ज, इसे हम कहते हैं balancing charge credited to P and L, और ये पी एंड एल में क्रेडिट होगा। बस नाम बदला है, बाकी कुछ नहीं है। नाम प्रॉफिट को दे दिया बैलेंसिंग चार्ज, लॉस को दे दिया टर्मिनल डेप्रिसिएशन। सारा ही न्यू डेप का कॉन्सेप्ट है IT में, मैं समझा नहीं। आइए थर्ड केस बताइए, थर्ड केस बताइएगा। थर्ड, आपको थर्ड केस में क्या हुआ था? प्रॉफिट, प्रॉफिट। आपको थर्ड केस में क्या हुआ था? प्रॉफिट कितना?
साठ हजार। क्या नाम दोगे इसे? प्रॉफिट ऑफ सिक्सटी थाउजेंड। क्या कहोगे इसे? क्या नाम दोगे इसे? Balancing charge credited to P and L. तो ये बैलेंसिंग चार्ज है और ये पी एंड एल में क्रेडिट हो जाएगा। आइएगा केस नंबर फोर, आपने दो लाख रुपए में बेची है एसेट, प्रॉफिट ऑन ऑफ कितना प्रॉफिट हुआ आपको? अस्सी हजार। क्या नाम दोगे? Balancing charge credited to P and L account, कितना? अस्सी हजार। सर एक ही चीज को आपने तीन बार करा दिया और तीनों बार आंसर सेम ही आ रहा है। केस नंबर फाइव, प्रॉफिट ऑफ, पांचवा केस बताना मुझे, profit of, profit of, profit of दो पैंतीस माइनस एक बीस, एक पंद्रह। क्या नाम दोगे इसे? क्या नाम दिया जाएगा इस एक पंद्रह को? जल्दी बोलो, जल्दी, आखिरी बात समझा रहा हूं बस आपको। इस एक पंद्रह को क्या नाम दोगे? गलत, गलत। आपको इस एक पंद्रह में, आपको इस एक पंद्रह में दो चीजों की महक आनी चाहिए। कौन सी दो चीजों की खुशबू? समोसे और जलेबी की? नहीं, आपको इसमें एक महक आनी चाहिए। सर आपने दो लाख पैंतीस हजार में, दो लाख पैंतीस हजार में अपनी असेट बेच दी जिसे आपने कभी दो लाख रुपए में खरीदा था।
आपने दो लाख पैंतीस हजार रुपए में अपनी असेट्स बेच दी जिसे आपने कभी दो लाख रुपए में खरीदा था। तो इसका मतलब सर यहां पर जो पैंतीस हजार रुपए का हमें एडिशनल अमाउंट दिख रहा है, it is not your balancing charge, it is not your balancing charge, it is your capital gain, it is your capital gain. तो यहां पर पैंतीस हजार रुपए जो आपको दिख रहे हैं, दो लाख पैंतीस हजार माइनस दो लाख, तो ये जो आपको पैंतीस हजार रुपए दिख रहे हैं ये आपका बैलेंसिंग चार्ज नहीं है, ये आपका कैपिटल गेन है। और बताइए बाकी कितना बच गया आपका, एक पंद्रह माइनस पैंतीस, तो जो बाकी आपका अस्सी हजार है ना सर, इसका मतलब ये कैसे निकाला, दो लाख माइनस एक बीस, या आप ऐसे समझ लीजिए एक लाख पंद्रह हजार माइनस पैंतीस हजार। तो सर ये वाला जो अस्सी हजार है ये आपका बैलेंसिंग चार्ज है। बोलिए ये बात आपको समझ आ गई? क्या ये बात आपको समझ आ गई? जल्दी से हाँ या ना। हाँ। अब मेरी बात ध्यान से सुनिए और बुक पर आइए। मैं आपसे लाइनें पढ़वाऊंगा और आप मुझे बताना क्या जो हमने मैथमेटिकली समझा क्या इसका भी यही मतलब है जो यहां लिखा हुआ है। इफ अगर, अगर sale price of the asset less than the W D V, आपकी डब्ल्यू डी वी एक बीस थी, आपने नब्बे हजार रुपए में बेचा या एक लाख में बेचा, तो बीस हजार रुपए को आपने क्या बोला था? आपकी डब्ल्यू डी वी एक बीस थी, आपने एक लाख में बेचा, तो बीस हजार रुपए को आपने क्या बोला था? क्या नाम दिया था हमने उसे? लॉस। और लॉस का हमने क्या नाम रखा था? टर्मिनल डेप्रीसिएशन। पढ़िए, the difference between the sale price and the WDV shall be allowed to the debited of the P and L account and such difference is called as terminal depreciation. इसे हम क्या नाम देंगे? Terminal depreciation. Point number B पढ़िए, if If the sale price of the asset is more than the WDV, आपका सेल प्राइस अगर आपके डब्ल्यूडीवी से ज्यादा है but sale price of the asset is does not exceed the actual cost of the asset, अगर आपका सेल प्राइस डब्ल्यूडीवी से ज्यादा है लेकिन ओरिजिनल कॉस्ट से ज्यादा नहीं है, तो बताइए मेरे वाले एग्जांपल में कौन कौन सा कौन कौन सा केस है जो इस वाली लाइन पर फिट होता है? आपका सेल प्राइस डब्ल्यूडीवी से ज्यादा है बट ओरिजिनल कॉस्ट से ज्यादा नहीं है, तो कौन कौन सा केस है जो यहां पर फिट होता है? कौन कौन सा केस है जो इस वाली लाइन में फिट होता है? गलत जवाब दे रहे हैं प्रीथल आप। आपका सेल प्राइस ओरिजिन, आपका सेल प्राइस डब्ल्यूडीवी से ज्यादा है लेकिन ओरिजिनल कॉस्ट से ज्यादा नहीं है, तो बताइए मेरा कौन सा केस यहां कवर होता है? टू थ्री फोर या केवल टू? अच्छा सही है प्रीथल, सॉरी सॉरी प्रीथल, बिल्कुल ठीक है आपका आंसर। टू थ्री फोर ये तीन केस है जो कवर होते हैं। मैं एक्चुअली पहले ये सोच रहा था कि शायद मैंने फोर्थ केस में हायर रखा हुआ है, बिल्कुल सही है। तो ऐसे में क्या होगा, पढ़िए, the difference between the sale price and the WDV shall be taxable in the income under head PGBP and such difference is called as balancing charge. ये जो डिफरेंस होगा इसे हम कहेंगे बैलेंसिंग चार्ज। क्लियर है? बताइए क्लियर है यहां तक? बोलिए हाँ या ना? यस। थर्ड पॉइंट पढ़िए, if the sale price, if the sale price of the asset is more than the WDV, आपका सेल प्राइस डब्ल्यूडीवी से ज्यादा है and and sale price of the asset exceeds exceeds the actual cost of the price of asset. अगर आपका सेल प्राइस डब्ल्यूडीवी से ज्यादा है और ये जो आपकी एक्चुअल कॉस्ट थी उससे भी ज्यादा है, आपका सेल प्राइस डब्ल्यूडीवी से ज्यादा है और जो आपकी ओरिजिनल कॉस्ट थी उससे भी ज्यादा है, तो इसका मतलब यहां पर अकेले बैलेंसिंग चार्ज नहीं आएगा, यहां पर दो चीजें आएंगी। दो चीजें कौन कौन सी आएंगी फटाफट से लिख के बता दो, कौन कौन सी दो चीजें आएंगी। एक बैलेंसिंग चार्ज आएगा और एक बैलेंसिंग चार्ज के अलावा अलावा कैपिटल गेन आएगा। तो बैलेंसिंग चार्ज आएगा और कैपिटल गेन आएगा। बताइए बैलेंसिंग चार्ज कितना आएगा? बैलेंसिंग चार्ज कितना आएगा सर? डब्ल्यूडीवी से लेकर जितनी आपकी ओरिजिनल कॉस्ट थी वहां तक का डिफरेंस, बैलेंसिंग चार्ज कहलाएगा। और जो कॉस्ट के ऊपर की वैल्यू होगी, sale price minus cost, original cost, original cost, वो आपका कैपिटल गेन बन जाएगा। So the difference between the actual cost of the asset and WDV shall be taxable in the income under head PGBP, and such difference is called as balancing charge, and the difference between the sale price and of the asset and actual cost shall be taxable as a capital gain as per section 50A. तो ये आपका कैपिटल गेन में चला जाएगा। तो यहां लिखिएगा सेल प्राइस माइनस कॉस्ट और यहां लिखिएगा कॉस्ट माइनस डब्ल्यूडीवी। ठीक है, बोलिए ये बात आपको क्लियर है? चलिए आज यहीं तक करते हैं, नेक्स्ट क्लास में फिर हम डिस्कस करेंगे इसके आगे की कहानी। नेक्स्ट क्लास आपकी कल है वैसे, बट फिर भी मैं आपको मॉर्निंग में अपडेट दे दूंगा। अगर इन एनी केस कुछ ऐसा सिनेरियो बना कल नहीं हुई तो I will update you in the morning, but अभी तक शेड्यूल्ड है कल क्लास। ठीक है, तो हम मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। तब तक आप एक काम बस कर लीजिएगा, रिवीजन। आपके कोई क्वेश्चन, कोई क्वेरी, कोई doubt, then you can ask, otherwise we can end this live session in class for today. चलिए, कोई डाउट नहीं है, कोई क्वेरी नहीं है, कोई क्वेश्चन नहीं है, देन कर देते हैं एंड इस क्लास को। मिलता हूं आपके साथ नेक्स्ट क्लास में with prior intimation and update. तब तक के लिए thank you, bye bye, good night. House property का क्वेश्चन बैंक, ठीक है, मैं आपको भेज दूंगा। मैंने दिया नहीं है क्या आप लोगों को हाउस प्रॉपर्टी का? नहीं दिया है, कोई इशू नहीं है। I will send house property question bank on your WhatsApp. ठीक है, चलिए, once again good night and thank you. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय।